हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग खुश होंगे, अच्छे होंगे और सब लोग नया साल बहुत अच्छे से सेलिब्रेट कर रहे होंगे और सब बच्चों ने रे, अपना रेजोल्यूशन जो है वो ले लिया होगा कि इस साल हमने एग्जाम जो है वो क्लियर करना है, अफेयर्स क्लाउड के साथ जुड़े रहना है ताकि Current Affairs को हम बहुत अच्छी तरह से कवर कर सकें। तो मेरी तरफ से, अफेयर्स क्लाउड की टीम की तरफ से सबको हैप्पी न्यू ईयर, सबको बेस्ट विशेस। जो भी आपकी इच्छाएं हैं वो इस साल जो है वो ज़रूर पूरी होंगी। तो गाइस, हम स्टार्ट कर रहे हैं आज के इस सेशन में मंथली Current Affairs से। तो नया साल है, नई चीजें आपके लिए लेके आ रहा है अफेयर्स क्लाउड। तो गाइस, October के हम 100 बेस्ट Current Affairs को डिस्कस करने वाले हैं ताकि जिन बच्चों के एग्जाम है अभी 6-7 दिन के बाद जो बैंकिंग के एग्जाम है तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। तो हम October, नवंबर, दिसंबर पहले कंप्लीट करेंगे, फिर हम कंप्लीट करेंगे जुलाई, अगस्त और सितंबर, तो ताकि 6 महीने का Current Affairs जो है वो आपके टिप्स पे होना चाहिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक दो चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा जो कि हमारी अफेयर्स क्लाउड की सब्सक्रिप्शन के बारे में है। तो पहला दिन है नए साल का, इससे अच्छा दिन हो नहीं सकता Current Affairs को सब्सक्राइब करने का। तो आप पूरे साल के Current Affairs को सब्सक्राइब कर सकते हो। उसके दो मेथड्स हैं, या तो आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं AffairsCloud.com/current affair, या फिर आप इस वीडियो के नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें हमने लिंक दिया हुआ है, उस लिंक के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो बाय डिफॉल्ट आप जो है सब्सक्रिप्शन एरिया में पहुंच जाएंगे। आपको पूरे साल में हम क्या प्रोवाइड करेंगे, हर महीने और हर दिन हर वीक आपको Current Affairs मिला करेंगे। हाँ, Daily current affair PDF में हम आपको दो तरह की पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं, जिसमें एक पीडीएफ में थ्योरेटिकल Current Affairs होंगे, एक पीडीएफ में क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में उसी दिन के Current Affairs होंगे। नेक्स्ट होगा वीकली पीडीएफ। तो जो वीक वाइज Current Affairs जो है आप रिवाइज करना चाहते हो तो आप इससे कर सकते हो, बहुत ईजी है। वीकली टेस्ट अपने आप को इवेल्युएट कर सकते हो कि हमें कितना Current Affairs याद रहता है, बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पीडीएफ है जो कि मंथली पीडीएफ के नाम से जानी जाती है। इसमें पांच तरह की पीडीएफ है, अलग अलग सहायता आपको देगी ये पीडीएफ। जैसे पहली पीडीएफ जो है स्टडी पीडीएफ, ये जो है वो आपको पूरे महीने के थ्योरेटिकल Current Affairs प्रोवाइड करेगी। नेक्स्ट पीडीएफ जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर पीडीएफ, जो भी थ्योरेटिकल Current Affairs हैं वो आपको क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में मिलेंगे ताकि आप Current Affairs को बहुत अच्छे से पढ़ सको। नेक्स्ट पॉकेट पीडीएफ, नाम से पता लग रहा है आप Current Affairs को इजीली रिवाइज कर सकते हैं इससे। नेक्स्ट होगा banking finance and economy PDF, खास करके उन बच्चों के लिए तैयार करते हैं हम जो कि बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, आरबीआई के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इंश्योरेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, या जिसमें बैंकिंग अवेयरनेस का अलग से सेक्शन जो है वो आता है। नेक्स्ट होगा टॉप 100 Current Affairs. जो ये वीडियो है ये उसी पीडीएफ से जो है वो हम तैयार करते हैं, मतलब आपको पीडीएफ में मिला करेंगे 100 क्वेश्चंस की और 100 क्वेश्चंस का वीडियो भी मिला करेगा ताकि आप फटाफट उसको रिवाइज कर सकें। तो यही हमारा इनिशिएटिव है, ये भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में होगा। तो जिन बच्चों ने सब्सक्राइब किया हुआ है वो ये ऑलरेडी जो है वो पीडीएफ पढ़ चुके होंगे, तो क्वेश्चंस का आंसर जो है वो साथ ही साथ देंगे। तो गाइस, ये सारी सब्सक्रिप्शन आपको बहुत ही कम दाम पे मिल रही है, आप एक बार चेक जरूर करें, आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे। और इसके ऊपर हम आपको एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट दे रहे हैं। अगर आप ये कोड यूज करेंगे ash10 तो आपको एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट जो है वो हम प्रोवाइड करेंगे।
तो हम स्टार्ट करते हैं फिर आज का जो सेशन है हमारा, जो कि हम नए साल में नई चीजें जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं, उसमें हमारा पहला सेक्शन है मंथली Current Affairs का। तो ये हिंदी के हैं, इसके बाद आपको जो इंग्लिश माध्यम के स्टूडेंट्स हैं उनको भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, we will provide also in English. तो मंथली Current Affairs October का स्टार्ट कर रहे हैं, तो हंड्रेड क्वेश्चंस हम करेंगे, सबने आंसर फटाफट देना है। मैं थर्टी सेकंड का टाइम दूंगा हर बच्चे को ताकि वो आंसर जो है वो कर सके क्वेश्चन के बाद। अदरवाइज एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, पॉज करने के बाद जो है आप अपने आंसर को मेरे साथ मैच कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, which company has partner with American Express, MX का मतलब है American Express, to provide global benefits and offer exclusive privilege to their premium customers. मतलब कौन सी कंपनी ने जा या कौन से कार्ड कंपनी है जिसने अमेरिकन एक्सप्रेस के साथ जो है वो टाई अप किया है ताकि वो एक्सक्लूसिव प्रिविलेजेस दे सके अपने प्रीमियम कस्टमर्स को। प्रीमियम कस्टमर्स का मतलब है पूरे ग्लोबल नेटवर्क सर्विसेज लेवल पे वो ये बेनिफिट्स जो है वो प्रोवाइड कर सके। और मैं यहाँ पे किसकी बात करूं, आप वीडियो को पॉज करें और आंसर जो है वो साथ ही साथ दे सकते हैं। आंसर क्या होगा इसका? एसबीआई कार्ड होगा। तो आंसर क्या होगा दोस्तों? थ्री होगा, वेरी सिंपल। और एसबीआई कार्ड्स और पेमेंट सर्विसेज के जो एमडी और सीईओ हैं वो कौन है? अश्विनी कुमार तिवारी। और हेडक्वार्टर कहां पे है इसका? गुरुग्राम या गुड़गांव, हरियाणा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which company has partner with Bajaj Allianz to launch cyber insurance named digital Suraksha group insurance. तो नाम से पता लग रहा है ये साइबर इंश्योरेंस के बारे में बात हो रही है, लेकिन ना समझ में आए तो एग्जामिनर आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि ये इंश्योरेंस किससे रिलेटेड है या कौन सी कंपनी ने ये इंश्योरेंस किया है। तो बजाज अलायंस जो है वो इसको लॉन्च कर रहा है, कौन सी कंपनी के साथ मिलके लॉन्च कर रहा है। तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं, आंसर दे सकते हैं सब बच्चे, मेरे साथ मैच कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल आंसर है, इसका आंसर क्या होगा? फ्लिपकार्ट होगा। बजाज अलायंस के साथ फ्लिपकार्ट ने मिलके डिजिटल सुरक्षा ग्रुप इंश्योरेंस को जो है वो स्टार्ट किया है, खास करके उन आ, लोगों के लिए या उन कस्टमर्स के लिए जो कि अपना डेटा को, उनको डर है कि वो आ, जो है वो कहीं गुम ना हो जाए या कहीं पे खत्म ना हो जाए, तो साइबर अटैक हो सकते हैं, साइबर फ्रॉड्स हो सकते हैं, तो उनके लिए ये स्टार्ट किया गया। तो आंसर क्या होगा? फ्लिपकार्ट। नेक्स्ट आते हैं, India successfully test fired which supersonic cruise missile with a strike range of over 400 kilometre. ये सितंबर 2020 में ये इंडिया ने टेस्ट फायर किया। ये सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, तो इनमें से कौन सी सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है? तो आंसर बहुत ही सिंपल है, आंसर इसका क्या होगा? आंसर होगा थ्री, ब्राह्मोस। तो वीडियो को पॉज कर लिया करें मेरे आंसर से पहले, क्योंकि जब तक मैं क्वेश्चन को समझाता हूं मेरे ख्याल से थर्टी सेकंड से ज्यादा टाइम हो जाता है, तो आपको आंसर देने के लिए काफी टाइम मिल जाता है। तो आंसर क्या होगा? ब्रह्मोस। दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, ब्रह्मपुत्रा और मॉस्को से मिलकर बना हुआ है, मतलब ये इंडिया और रशिया का क्या है? टाई अप है। तो याद रखना इसकी रेंज कितनी, ओवर 400 किलोमीटर।
और ये टेस्ट जो है वो किसने किया है? डीआरडीओ की तरफ से ये टेस्ट किया गया है। नाम याद रखना है, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है और हेड कौन है? जी सतीश रेड्डी। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, name the wicket keeper who has contributed for the most number of dismissals in T twenty internationals. Wicket keeper का नाम बताना है जिसने बहुत ज्यादा डिसमिसल्स कर दिए हैं, मोस्ट डिसमिसल्स का रिकॉर्ड उनके नाम चला गया है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में। और अगर आपको मैं नाम बताऊंगा तो आप हैरान हो जाओगे क्योंकि उन्होंने एम एस धोनी जी का रिकॉर्ड जो है वो तोड़ दिया है। एम एस धोनी का रिकॉर्ड तोड़ के वो पहली क्रिकेटर बन चुकी हैं एज ए विकेट कीपर जिन्होंने सबसे ज़्यादा जो है वो डिसमिसल किए हैं विकेट के पीछे। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर है एलिसा हीले। और एलिसा हीले कहाँ से बिलोंग करती हैं? एलिसा एलिसा बिलोंग करती हैं ऑस्ट्रेलियन वुमेन क्रिकेट टीम से। तो नाम को याद कर लेना है, ऑस्ट्रेलियन वुमेन क्रिकेट टीम से। और उन्होंने कितने डिसमिसल्स किए हैं? उन्होंने डिसमिसल्स टोटल कर लिए हैं 92, और एम एस धोनी जी के नाम पे कितना है? 91 डिसमिसल्स हैं। तो दो चीजें याद रखने वाली है, एक तो ये कहां से बिलोंग करती हैं और कितने डिसमिसल्स किए हैं, 92 इन्होंने विकेट्स जो हैं वो पीछे स्टंप्स के पीछे जो है वो लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, India plans to build 100 bedded cancer hospital and twenty thousand twenty two thousand seater cricket stadium in which country? तो 100 बेडेड कैंसर हॉस्पिटल इंडिया बना रहा है, 22,000 सीट का एक क्रिकेट स्टेडियम बना रहा है। कौन सी कंट्री में इंडिया जो है वो ये काम कर रहा है? तो इंडिया जो है वो एक लाइन ऑफ क्रेडिट, एक तरह का लोन जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। ऑलमोस्ट 800 मिलियन यूएसडी, मतलब 800 मिलियन डॉलर का जो लोन प्रोवाइड कर रहा है, ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक की तरफ से दिया जाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इनिशिएटिव है। तो कौन सी कंट्री की बात करें, बहुत सा इंफ्रास्ट्रक्चर हम वहां पर डेवलप कर रहे हैं, और आंसर क्या होगा? मालदीव्स। अगर एजुकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए तो मैक्सिमली चांस है कि आंसर क्या होगा? नेपाल, लेकिन अदरवाइज आंसर क्या होगा? मालदीव्स होगा। तो याद कर लें इसको, मालदीव्स। और यहाँ पे हमारे लिए कंट्री इंपॉर्टेंट हो जाता है मालदीव्स। मालदीव्स के प्रेसिडेंट कौन है? इब्राहिम मोहम्मद सोली। और कैपिटल कौन सी है? माले। करेंसी कौन सी है? मालदीवियन रुपया। तो याद रखना है करेंसी कौन सी है? मालदीवियन रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, New Development Bank has approved USD 241 million for which metro rail project? क्योंकि आपको ब्रैकेट में दिख रहा होगा कि 500 मिलियन यूएसडी दिया है दिल्ली गाजियाबाद मेरठ आरआरटीएस ट्रांसपोर्ट के लिए, लेकिन न्यू डेवलपमेंट बैंक ने ये फंड जो है वो किस आ, आ, मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए दिया है? तो इसको याद रखना है, जो दिल्ली गाजियाबाद मेरठ है उसके लिए जो है वो ऑलमोस्ट 500 मिलियन दिया है, लेकिन ये जो है वो न्यू डेवलपमेंट बैंक जो ब्रिक्स का है इन्होंने दिया है। वीडियो को पॉज करें, आंसर को मैच करें, आंसर क्या होगा इसका? फोर्थ होगा, मुंबई मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए दिया गया है। तो याद रखना इस चीज को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 241 किसके लिए, 500 किसके लिए? Delhi Ghaziabad Meerut regional rapid transport system भी बहुत ज्यादा इंप्रूव, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो याद कर लें, फोर्थ आंसर होगा। नेक्स्ट आते हैं, how many banks were excluded from the second schedule of the RBI act 1934 in September 2020? तो कितने बैंक्स को बाहर निकाल दिया गया second schedule of the RBI act से, क्योंकि आ, किसी ना किसी तरह से जो है वो मर्ज हो चुके हैं। तो उन मर्जर के बाद जो है अब रिसेंटली स्ट्रक्चर जो है वो चेंज हो चुका है। तो कौन कौन से सिक्स बैंक्स की मैं बात कर रहा हूं तो ये भी आप साथ में नोट कर सकते हैं। तो आंसर मैं आपको बता चुका हूं, आंसर क्या होगा, सिक्स होगा। छह बैंक्स को जो है एक्सक्लूड कर दिया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में इसको मार्क कर सकते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल लेता हूं आपके लिए, ये सिक्स बैंक्स कौन से हैं? सिंडिकेट बैंक है, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स है, यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया है, आंध्रा बैंक है, कॉर्पोरेशन बैंक है और इलाहाबाद बैंक है, क्योंकि ये मर्ज कर दिए गए हैं। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, ओबीसी और United Bank of India, OBC और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया जो है वो मर्ज कर दिया गया किसके अंदर, पीएनबी के अंदर मर्ज कर दिया। सब बच्चों को पता है कि सर पीएनबी के अंदर मर्ज हो गया। नेक्स्ट इसके बाद अगर आप देखोगे सिंडिकेट बैंक, सिंडिकेट बैंक और जो सिंडिकेट बैंक है वो किसके अंदर मर्ज कर दिया गया, केनरा बैंक के अंदर मर्ज कर दिया गया। आंध्रा बैंक और साथ में कॉर्पोरेशन बैंक जो है वो मर्ज कर दिया गया यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के अंदर, यूबीआई के अंदर मर्ज कर दिया गया। और इलाहाबाद बैंक जो है वो इंडियन बैंक के अंदर मर्ज कर दिया गया। तो ये मर्जर जरूर याद रखना है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आते हैं, which bank has signed MOU with Hindustan Unilever Limited to provide digital payment solution and financial solutions. तो किसने हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के साथ जो है वो साइन किया, किस बैंक ने साइन किया है ताकि वो डिजिटल पेमेंट का जो हम कह सकते हैं एचयूएल का स्ट्रक्चर है वो इंप्रूव किया जा सके और उनके जो आउटलेट्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, रिटेलर्स हैं, वहां पे उनको एक अच्छा माध्यम जो है वो प्रोवाइड किया जा सके ताकि वो भी पीओएस मशीन्स का यूज कर सकते हैं और उसको यूज कर सकते हैं, मतलब उसको और भी बेहतर बना सकते हैं। तो आंसर क्या होगा? आंसर बहुत ही सिंपल है फिर से, इसका आंसर क्या होगा? State bank of India. तो आंसर क्या होगा इसका? वन आंसर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। याद रखना आपने, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और पहले ये मुंबई और बेंगलुरु में उपलब्ध करवाया जाएगा, फिर धीरे धीरे करके जहां भी एचयूएल के डिस्ट्रीब्यूटर्स और रिटेलर्स हैं वहां पे हेल्प की जाएगी। नेक्स्ट आते हैं, when was United Nation International Day of Older Person observed annually? United Nation International Day of Older Persons बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इसलिए जरूरी है क्योंकि उनका जो एक्सपीरियंस है वो शेयर किया जा सके और उनके एक्सपीरियंस से हम लोग भी जो हैं वो आगे बढ़ सकें। तो इसीलिए जो है वो इस दिन को मनाया जाता है United Nation International Day of Older Persons. तो काफी टाइम मिल चुका है आपको आंसर देने के लिए। आंसर क्या होगा? First of October. तो याद कर ले, इंपॉर्टेंट डे में से एक है United Nation International Day of Older Persons. तो फर्स्ट October को इसको रिकॉग्नाइज किया जाता है और इसका थीम जो है वो बेसिकली uh, क्या था? थीम था pandemics do they change how we address age and ageing. Pandemics do they change how we address age and ageing. Now अब आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who heads the three member interim committee of directors constituted by RBI to run Dhanlaxmi Bank? क्योंकि आपको पता है कि धनलक्ष्मी बैंक जो है वो इस टाइम पीरियड पे जो है वो बहुत ज़्यादा डूब रहा था, तो बाय डिफॉल्ट जो है वो उनकी एक थ्री मेंबर की टेम्परेरी कमेटी बनाई गई डायरेक्टर्स की। उस कमेटी को कौन लीड करेगा, मतलब उस कमेटी के एमडी और सीईओ जो है वो कौन होंगे जो उस कमेटी को आगे बढ़ाएंगे, मतलब धनलक्ष्मी बैंक का जो डेली रूटीन है उसको चेक करेंगे। तो आंसर क्या होगा इसका? जी सुब्रमण्य अय्यर। तो याद करना है जी सुब्रमण्य अय्यर जो है वो इसका आंसर होगा।
तो तीन मेंबर होंगे, ये चेयरमैन होंगे, बाकी दो मेंबर्स के आप नाम यहाँ पे देख सकते हो, लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं, आपने सिर्फ जो है वो जो डायरेक्टर हैं, मतलब इन तीनों जो तीन मेंबर कमेटी है उसके जो हेड हैं वही याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, who has been chosen as the recipient of the 2020 Gandhi award for Mahatma Gandhi National Foundation. तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर याद रख सकते हैं। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा के जो है वो मेंबर हैं और आंसर क्या होगा इसका, बहुत टाइम दे चुका हूं मैं आपको, ए आंसर होगा। आंसर क्या होगा? संजय सिंह जी आंसर होगा। तो ए आंसर को मार्क कर ले, संजय सिंह गांधी अवार्ड जो है वो मिला है इनको। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, ISRO plans to launch Venus mission. एक तो याद रखना ये वीनस का मिशन है जिसका नाम क्या है, शुक्रयान वन। कौन से ईयर में जो है वो इसरो लॉन्च करेगा इसको? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इसको लॉन्च करेगा वीनस मिशन को, जिसका नाम है शुक्रयान वन। कौन से ईयर में जो है वो इसको लॉन्च किया जाएगा? इसमें फ्रांस की जो स्पेस एजेंसी है उसकी सहायता ली जाएगी, तो ये भी आप याद रख सकते हो। और साथ ही साथ इसका ईयर जो है वो क्या होगा, 2025। जब मैं क्वेश्चन को समझाता हूं या क्वेश्चन को दो बार बोल रहा हूं तो इसका मतलब मैं आपको टाइम दे रहा हूं कि आप आंसर को बता सकें। तो आंसर क्या होगा, डी होगा। 2025 में शुक्रयान वन को लॉन्च किया जाएगा और इसरो की तरफ से ये लॉन्च किया जाएगा। किसकी हेल्प से? फ्रांस की जो स्पेस एजेंसी है उसकी हेल्प से इसको लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Prime Minister Modi inaugurated world longest highway tunnel Atal tunnel in which state और यूटी? अटल टनल का जो उद्घाटन किया गया है जो कि मनाली को कनेक्ट करता है लेह स्पीति के साथ, या आप कह सकते हो मनाली को कनेक्ट करता है लाहौल स्पीति के साथ। तो बताएंगे लाहौल स्पीति और मनाली जो है वो कहाँ की डिस्ट्रिक्ट का हिस्सा है? तो आंसर बहुत ही सिंपल है, आंसर क्या होगा इसका, हिमाचल प्रदेश होगा, हिमाचल प्रदेश। तो मैं ज्यादा आपको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बता नहीं रहा क्योंकि हमने हंड्रेड क्वेश्चंस को डिस्कस करना है, तो हम फटाफट करेंगे, तो इसका मतलब आप फटाफट क्वेश्चंस को कवर कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश क्योंकि डिटेल में डिस्कस हम करते हैं, डेली Current Affairs में डिस्कस हो जाता है, तो हिमाचल प्रदेश इसका आंसर होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Gram Sampark Abhiyan is the financial inclusion initiative of which bank launched by union minister Narendra Singh Tomar. तो आपको पता है कि जो हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर है वो नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं, तो उन्होंने एक इनिशिएटिव या फाइनेंशियल इंक्लूजन इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जिसका नाम है ग्राम संपर्क अभियान। तो ये महात्मा गांधी जी की जो 150th एनिवर्सरी है उसको मार्क करने के लिए जो है ये तीन महीने का कैंपेन जो है वो स्टार्ट किया गया है, ताकि लोगों को लिटरेट करना है कि किस तरह से आप फाइनेंशियल इंक्लूजन के साथ जुड़ सकते हो, बैंकिंग स्ट्रक्चर के साथ जुड़ सकते हो और किस तरह से आप बेनिफिट उसका ले सकते हो। मतलब फाइनेंशियल लिटरेसी को आगे बढ़ाने के लिए ये किया गया। ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक चलना था, मतलब कल तक जो है वो इसको पूरा होना था, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020। तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तीन महीने का ये प्रोग्राम था। इसमें 24 स्टेट्स को कवर किया गया और 526 डिस्ट्रिक्ट्स को भी जो है वो कवर किया गया। तो आंसर क्या होगा इसका, पंजाब नेशनल बैंक। तो याद कर लेना पंजाब नेशनल बैंक, ये होगा ग्राम संपर्क अभियान। नेक्स्ट आते हैं, दाले खुसरानी नाम को याद कर लें, Dale Khusrani, the famous chilli based on which state got the geographical indication tag recently. Most important question में इसको मार्क कर लें। दाले खुसरानी जो कि एक मिर्च का प्रकार है, तो उसको किस स्टेट का ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग जो है वो दिया गया है। तो आंसर बहुत सिंपल है, वीडियो को पॉज करें और आंसर को मेरे साथ मैच करें। आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा सिक्किम। तो याद कर लें आंसर क्या होगा, सिक्किम होगा। तो रेड चिली एक तरह का आप कह सकते हो जो यूज किया जाता है और इसको रेड चेरी पेपर चिली भी कहा जाता है सिक्किम का। तो याद कर लें दाले खुसरानी। नेक्स्ट आते हैं, housing and urban affairs secretary Durga Shankar Mishra has launched API integration between Prime Minister Svanidhi portal and e Mudra portal of which bank. तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है कि ये एपीआई इंटीग्रेशन जो है बेसिकली इसका मतलब है एपीआई का कि एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस जो है वो दोनों का कंबाइन कर दिया गया है। एक तो प्राइम मिनिस्टर स्वनिधि स्कीम का और ई मुद्रा पोर्टल को, दोनों को कंबाइन कर दिया। किस बैंक के पोर्टल पे जो है वो इसको कंबाइन किया गया? तो हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स जो हमारे मिनिस्टर हैं वो सबको पता है, हरदीप सिंह पुरी जी, तो उनकी तरफ से ये परमिशन दी गई और जो सेक्रेटरी हैं उनकी तरफ से इसको क्या कर दिया गया, अप्रूवल दे दिया गया। और कौन से बैंक की बात कर रहे हैं हम, यहाँ पे बात कर रहे हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। तो याद कर ले आंसर क्या होगा इसका, थ्री आंसर होगा। मेरे ख्याल से सब बच्चे आंसर जो है वो सही दे रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं, Harvey J Alter, Charles M Rice and Michel Houghton has won 2020 Nobel Prize in Physiology and Medicine for discovering which virus? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं बात कर रहा हूं नोबेल प्राइज इन मेडिसिन या नोबेल प्राइज इन फिजियोलॉजी। तो ये तीन बंदों को ये अवार्ड दिया गया है जिसमें से दो जो हैं वो अमेरिकन हैं, एक ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं। जो आप लास्ट में देख रहे हो नाम मिशेल हॉक्टन, ये ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं और Charles M Rice and Harvey J Alter ये कहां से बिलोंग करते हैं, अमेरिका से बिलोंग करते हैं। और इन्होंने किस बीमारी के वायरस के बारे में जो है वो बताया है और किस तरह से उसको ट्रीट किया जा सकता है उसके बारे में भी जो है वो आ, आप कह सकते हो रिसर्च चल रही है। तो आंसर इसका बहुत सिंपल है, आंसर क्या होगा, हेपेटाइटिस सी वायरस। तो याद कर लेना किस फील्ड में मिला है और ये मिला है मेडिसिन के अंदर। हेपेटाइटिस सी किन बंदों को मिला है, तीन को मिला है। तो इस क्वेश्चन में तो बहुत सी चीजें इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जामिनर पूछ सकता है कि नोबेल प्राइज मेडिसिन में किसको मिला है, ठीक है, वो तीनों बंदे ऑल ऑफ these आएगा जनरली आंसर, ये इनमें से किसको नहीं मिला है ये आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। किस फील्ड में मिला है, मेडिसिन में मिला है, कौन सी चीज को डिस्कवर करने के मिला है, हेपेटाइटिस सी, जिससे लीवर कैंसर जो है वो होता है ज्यादातर, तो उसको रोका जो है वो जा सकता है। तो याद रखना है हेपेटाइटिस सी वायरस। नेक्स्ट आते हैं, which country plan to send world's first mining robot, asteroid mining robot जिसका नाम है, into space by November 2020। कौन सी कंट्री की बात करें जो कि एक माइनिंग रोबोट को भेजने जा रही है ताकि वहां पे भी जो है वो हम माइनिंग करके, मतलब रॉक्स को हम लेके या वहां पे जो है वो उसको तोड़ के किसी तरह से हम उसमें से चीजों को निकाल सकें। तो माइनिंग रोबोट का जो नाम है वो है एस्ट्रॉयड माइनिंग रोबोट, और ये कौन सी कंट्री प्लान कर रही है भेजने में, और ये कंट्री प्लान कर रही है चाइना।
चाइना एक मिशन और भेजने वाला है, वो 2021 के एंड में या 2022 के अर्ली मंथ्स में जो है वो भेजेगा, जिसका नाम क्या होगा, युआन वांग। तो नाम को याद कर लें, युआन वांग वन, इसका मतलब होता है लुकअप वन, तो मतलब उसके नाम से जो है वो इसको भेजेगा। तो लिटिल हबल का जो है वो एक आप कह सकते हो इसका निक नेम है लिटिल हबल का, युआन वांग, ये भी चाइना जो है वो भेज रहा है। तो नाम याद रखें, अदरवाइज जापान और चाइना में आपको कंफ्यूजन हो सकता है। तो माइनिंग रॉबर्ट आ गया तो चाइना। नेक्स्ट आते हैं, India's first ever organic species seed park will be set up in which state. तो first ever organic spices seed park will be set up in which state. कहाँ पे जो है वो ये uh, खोला गया है, कौन सी स्टेट में इसको खोला गया है, और जो उनके चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने इसको इनॉग्रेट किया है। तो नाम क्या होगा स्टेट का, नाम बहुत ही फेमस है, स्टेट जहां से मोदी जी बिलोंग करते हैं। आंसर क्या होगा इसका, गुजरात होगा, गुजरात होगा, याद रखना आपने। तो दो तरह की ऑर्गेनिक स्पाइसेस जो है वो वहां पे प्रोड्यूस की जाएंगी। कौन कौन सी, एक तो क्यूमिन किया जाएगा, एक जो है वो फिनल सीड्स जो है वो वहां पे किए जाएंगे। तो क्यूमिन और फिनल सीड्स को वहां पे पैदा किया जाएगा। तो याद रखना विजय रूपानी जी ने जो है वो इसका उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, name the bank which is which in partnership with Visa launch the first of its kind debit card facility for availing loan against securities. तो अगर आपके पास कोई सिक्योरिटीज पड़ी हैं, किसी भी तरह की सिक्योरिटीज आपके पास हैं, तो उसको प्लेज करके आप जो है वो क्या कर सकते हैं, लोन ले सकते हैं। मैं किस बैंक की बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं आईसीआईसीआई बैंक की। तो नाम याद रखें, आईसीआईसीआई बैंक जो है वो आपको सिक्योरिटीज को प्लेज करके भी लोन जो है वो प्रोवाइड कर देगा, और उससे रिलेटेड उन्होंने एक डेबिट कार्ड जो है वो क्या किया है, लॉन्च किया। और ये किसके साथ मिलकर लॉन्च किया, वीजा के साथ मिलकर जो है वो आईसीआईसीआई बैंक ने लॉन्च किया है। तो अब आपको बैंक से कैश में लोन नहीं मिलेगा, मतलब ये एक नई तरह की फैसिलिटी है जिससे क्या होगा कि आपको वो डेबिट कार्ड दे देंगे, उसमें ऑलरेडी जो है वो पैसे डले होंगे, तो आप उसमें से पैसे को यूज़ कर सकते हो। तो वो लोन अब इस तरह से भी इलेक्ट्रॉनिकली मिला करेगा, क्योंकि आरबीआई ने अलाउ कर दिया बैंक्स को कि आप लोन जो है वो डेबिट कार्ड के थ्रू दे सकते हैं। और याद रखना, आईसीआईसीआई ऐसा पहला बैंक है, आईसीआईसीआई ऐसा पहला बैंक है जो इस तरह से लोन जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आईसीआईसीआई बैंक याद रखेंगे। नेक्स्ट आते हैं रॉजर पेनरोस, नाम को याद कर लें, Roger Penrose, Reinhard Genzel and Andrea Ghez got 2020 Nobel Prize in which field. किस फील्ड में उनको नोबेल प्राइज मिला है? तो कौन सी फील्ड के अंदर इनको नोबेल प्राइज मिला है ये आपने मुझे बताना है। और ये तीनों अलग अलग कंट्री से बिलोंग करते हैं। जैसे कि पहला नाम जो आप देख रहे हो रॉजर पेनरोस, ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? ये बिलोंग करते हैं यूनाइटेड किंगडम से। रेनहार्ड गेंजल जो है वो कहाँ से बिलोंग करते हैं? वो जर्मन से बिलोंग करते हैं। और एंड्रिया गेस जो है वो कहाँ से बिलोंग करते हैं? अमेरिका से बिलोंग करते हैं। तो इनको ये नोबेल प्राइज जो है वो कौन सी फील्ड में मिला है? तो याद रखना है इनको नोबेल प्राइज मिला है फिजिक्स के अंदर। फिजिक्स के अंदर नोबेल प्राइज मिला है, ऑलरेडी मेडिसिन का हम कर चुके हैं और ये फिजिक्स के अंदर इनको मिला है। और क्यों मिला है? इन्होंने एक ऑब्जेक्ट ढूंढा है, सुपर मैसिव ऑब्जेक्ट, जो कि हमारे मिल्की वे गैलेक्सी के बिल्कुल बीच में है। तो ये उनकी जो है वो डिस्कवरी है। इसके लिए इनको 10 मिलियन स्वीडिश क्रोनर जो है वो मिलेंगे। तो आपने सिर्फ नाम याद रखना है कि किस किस को कौन सा अवार्ड जो है वो मिला है, किस कैटेगरी में मिला है। Next, the unfinished is the memoir of whom. ये जो बुक टाइप जो है वो एक मेमोयर रिलीज किया गया है, ये कौन सी फिल्मी हस्ती का है ये आपने मुझे बताना है। चार ऑप्शंस आपके पास। मेरे ख्याल से ऐसा क्वेश्चन जो बहुत बार आपको एग्जाम में मिलेगा और बहुत इंपॉर्टेंट है। और पेंगुइन रैंडम हाउस ने इसको पब्लिश किया है। तो आ, अगर आप देखोगे ये आ, इस बहुत ही आ, पहले जो है वो लॉन्च कर दिया गया था, मतलब ये अक्टूबर का क्वेश्चन नहीं है, ये आ, बीच में डाला गया ताकि आप इसको थोड़ा सा समझ सको क्वेश्चन को। और आंसर क्या होगा इसका? प्रियंका चोपड़ा। तो याद रखना है अनफिनिश्ड जो मेमोयर है वो किसका है, वो है प्रियंका चोपड़ा का। नेक्स्ट आते हैं, which bank partner with Vistara to launch industry first co branded forex card for international travel. तो देखो एक फॉरेक्स कार्ड जो है वो लॉन्च किया गया। इस फॉरेक्स कार्ड का काम क्या होगा कि मान लो आप यूएस से जा रहे हैं तो उसमें डॉलर भी ऐड हो सकते हैं, आप यूरोप जा रहे हैं, यूरोप के किसी नेशन में जा रहे हैं तो वहां पे यूरो भी ऐड हो सकते हैं। तो आप अगर अलग अलग कंट्रीज में ट्रेवल करते हो तो एक ही कार्ड को आप यूज कर सकते हो, तो आपको दोबारा दोबारा करेंसी को चेंज करवाने की जरूरत नहीं है। और ये ऐसा कौन सा बैंक है जो पहली बार को ब्रांडेड फॉरेक्स कार्ड जो है वो लॉन्च कर रहा है इंटरनेशनल ट्रेवलर्स के लिए? तो आंसर क्या होगा इसका? एक्सिस बैंक होगा। तो याद कर ले, एक्सिस बैंक जो है वो को ब्रांडेड फॉरेक्स कार्ड जो है वो निकाल रहा है। और किसके साथ लॉन्च के करके कर निकाल रहा है? विस्तारा के साथ, जो एक आप कह सकते हो कि बहुत ही फेमस एयरलाइन है। इसका नाम जरूर याद रखना है कि किसके साथ टाई अप किया, ये भी आपको पूछा जा सकता है। तो ये मल्टी करेंसी फॉरेक्स कार्ड होगा जो कि अलग अलग कंट्रीज में विजिट करते हैं, तो कैशलेसली आप जो है वो क्या कर सकते हैं, काम कर सकते हैं। तो एक्सिस बैंक दोस्तों याद रखें। नेक्स्ट आते हैं, who has been appointed as the chairman of State Bank of India with effect from seventh October 2020। सात अक्टूबर को उनको लगा दिया गया, तीन साल का उनका टाइम पीरियड होगा। और नाम जरूर आपने याद रखना है, नाम क्या होगा सब बच्चों को पता है ये तो, दिनेश कुमार खरा। दिनेश कुमार खरा ये एसबीआई बैंक मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो हैं वो चेयरमैन लगाए गए हैं। अश्विनी कुमार तिवारी मैं बता चुका हूं एसबीआई कार्ड्स के हैं, तो अश्विनी कुमार तिवारी। तो नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, India's first transportation tunnel will be constructed below which river. तो कौन सी रिवर के नीचे जो है अंडर वाटर जो है वो टनल बनाई जा रही है और वो कौन सी स्टेट का हिस्सा होगा? तो अगर मैं रिवर बता दूंगा तो आप स्टेट जो है वो अपने आप बता देंगे। तो स्टेट है वेस्ट बंगाल, रिवर कौन सी होगी? हुगली होगी। तो आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। और इसमें कौन सी कंपनी जो है वो सबसे ज्यादा लोन दे रही है? वो जापान इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी मतलब जीका जो है वो लोन प्रोवाइड कर रही है। ऑलमोस्ट 4158 करोड़ रुपए का लोन जो है वो ये ऑर्गेनाइजेशन प्रोवाइड कर रही है। इसमें ministry of housing and urban affair भी है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे भी है। तो याद रखना है कि 16.6 किलोमीटर 16.6 किलोमीटर के ये एक तरह का मेट्रो रेलवे कॉरिडोर जो है वो इसमें इंक्लूड किया जाएगा। तो रिवर याद रखनी है, रिवर हुगली, स्टेट कौन सी होगी? वेस्ट बंगाल।
नेक्स्ट आते हैं, how many people will be pushed towards extreme poverty due to COVID nineteen by the end of 2021 as per the World Bank report. तो वर्ल्ड बैंक का एक डाटा है जिसने ये बताया है कि कोविड नाइनटीन के कारण 2021 के एंड तक बहुत ज़्यादा लोग पॉवर्टी के अंदर चले जाएंगे। जिन कंट्रीज ने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी पॉवर्टी से निकालने के लिए लोगों को, तो और भी ज़्यादा लोग अब पॉवर्टी के अंदर चले जाएंगे। इवन उन्होंने ये भी कहा है कि बहुत ज़्यादा आर्म्ड कन्फ्लिक्ट होंगे, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, दो दो कंट्रीज के बीच में टेंशन इंक्रीज हो रही हैं, तो राइज होगा पॉवर्टी का। तो बीस सालों के अंदर पॉवर्टी का जो है वो राइज आपको मिलेगा। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा 150 मिलियन पीपल, 150 मिलियन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, the second edition of Quad held between India, Australia, Japan and United States of America at which city? तो कौन सी सिटी में ये क्वाड ट्राई, आप कह सकते हो क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, मतलब एक एक्सरसाइज uh, हुई है इन चारों कंट्रीज के बीच में। ऑस्ट्रेलिया रिसेंटली अगर आप देखोगे इसमें ऐड हुआ, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूनाइटेड स्टेट्स, ये चार कंट्रीज जो है वो इसका हिस्सा है। क्वाड ग्रुप आपको पूछा जा सकता है, क्वाड ग्रुप के अंदर कौन सी कंट्री हिस्सा नहीं है या है, तो आपको पूछा जा सकता है। तो आंसर क्या होगा, कहाँ पे ये मीटिंग हुई है, आ, ये डायलॉग हुआ है टोक्यो के अंदर। कहाँ पे हुआ? टोक्यो। हमारी तरफ से एस जयशंकर जी ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what is the estimated GDP of India in financial year 2020-21 as per the World Bank? World Bank का क्या प्रेडिक्शन है कि इंडिया की जो जीडीपी है वो कितने परसेंट कॉन्ट्रैक्ट करेगी according to the World Bank? तो इसका आंसर क्या होगा? मेरे ख्याल से सब बच्चे आंसर सही दे रहे हैं। आंसर क्या होगा? बी होगा, माइनस नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट, कि इतने परसेंट जो है वो क्या करेगी, कॉन्ट्रैक्ट करेगी। ये वर्ल्ड बैंक की तरफ से इसलिए इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड बैंक का आपने याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं, which is the first state in India to use quick development antenna technology for disaster management. बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि डिजास्टर मैनेजमेंट जो है वो बहुत ज़रूरी है आज के टाइम पीरियड के अंदर, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो साइक्लोन्स बढ़ चुके हैं, आप कह सकते हो कि ग्लेशियर्स बहुत ज़्यादा मेल्ट हो रहे हैं, तो एवलांचेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, जिसके कारण जो है वो हर स्टेट को ज़रूरी है कि वो डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए अपना पूरा का पूरा जो है वो जोर लगा दें। और मैं कौन सी स्टेट की बात कर रहा हूं कि क्विक डेवलपमेंट एंटीना जो है वो उन्होंने डेवलप किया, इंडिया की पहली स्टेट ऐसी बन चुकी है जो पहले ही चीजों को अनुमान लगा के बता देगी और उससे हम अपना डैमेज जो है वो कम से कम जो है वो क्या कर सकते हैं, आ, आ, कम से कम डैमेज कर सकते हैं, मतलब हम रोक सकते हैं डैमेज को। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा उत्तराखंड। तो याद कर ले आंसर क्या होगा इसका, उत्तराखंड। और ये एंटीना बहुत ही हेल्पफुल है क्योंकि मान लो कोई डिजास्टर इस तरह का है कि उसमें आपका सिग्नल जो है वो वीक है, आपका फ़ोन नहीं मिल रहा है, तो आपको कम्युनिकेशन करने में ये क्या करेगा, हेल्प करेगा। मतलब जहां पे जीरो कवरेज है वहां पे भी ये क्या करेगा, नेटवर्क कवरेज पहुंचाने में हेल्प करेगा। तो स्टेट कौन सी होगी? उत्तराखंड। बहुत ही फेमस स्टेट है इस साल की उत्तराखंड, क्योंकि उत्तराखंड में बहुत सी चीजें स्टार्ट हुई हैं, तो धीरे धीरे करके हम सारी चीजें कवर कर लेंगे।
Who has got additional charge as the Minister of Consumer Affairs, Food and Public Distribution? क्योंकि आपको पता है कि रिसेंटली रामविलास पासवान जी का देहांत हो गया है, तो रामविलास पासवान जी के देहांत के बाद ये एडिशनल चार्ज जो उनकी मिनिस्ट्री का था consumer affair, food and public distribution का, किसको दे दिया गया है? एडिशनल चार्ज मिल गया पीयूष गोयल जी को। तो याद रखना है पीयूष गोयल जी को ये एडिशनल चार्ज मिल गया। ऑलरेडी वो minister of railways and commerce and industry हैं और साथ ही साथ डिप्टी लीडर हैं बीजेपी के राज्यसभा के अंदर। तो पीयूष गोयल आंसर नाम याद रखें। Next, who has won the 2020 Nobel Prize in literature? बहुत ही फेमस क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आ, याद रखना है अमेरिकन पोएट एंड एसेस्ट हैं और उनकी आवाज़ के कारण जो है वो उनको मतलब आ, बहुत ही अच्छी आवाज़ के कारण जो है वो उनको ये अवार्ड जो है वो दिया जा रहा है और लिटरेचर के अंदर ये दिया जा रहा है और अमेरिकन पोएट एंड एसेस्ट हैं और नाम क्या होगा? लुइस ग्लक। और अगर मेरी प्रोनाउंसिएशन गलत है तो आप अपने हिसाब से इसको कर सकते हैं याद, जो भी आपको सही लग रहा है, लेकिन अदरवाइज आपको नाम याद रखना है कौन है, लुइस ग्लक। और कंट्री जरूर याद रखें, कंट्री कौन सी है? अमेरिका, जहां से ये बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, which organisation has won Nobel Peace Prize 2020? Again most most important question आपको जरूर पूछा जाएगा। और उनकी एफर्ट्स की हमने जीरो हंगर कर देना है, हंगर के खिलाफ लड़ना है और हमने आ, दो कंट्रीज के बीच में पीस सिचुएशन को जो है वो लेके आना है और कोई भी वेपन से जो है वो ना लड़े और लोगों को भूख के अंदर ना धकेले, क्योंकि जब भी दो कंट्रीज के बीच में लड़ाई होती है तो काफ़ी लोग जो हैं वो हंगर के कारण जो है वो उनकी डेथ हो जाती है। तो इसलिए हंगर एक ऐसा प्रिंसिपल है जिसके कारण बहुत बड़ी रेवोल्यूशन हुई हैं। फ्रेंच रेवोल्यूशन जो है वो एक ब्रेड के प्राइस बढ़ने के कारण हुई, रशियन रेवोल्यूशन में ये हुआ, पेरिस में ये हुआ। तो ये सारी चीज़ें इसलिए होती हैं, इसलिए नोबेल पीस प्राइज उनको सम्मानित किया गया। और आंसर क्या होगा? World food programme. तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को ये नोबेल पीस प्राइज जो है वो मिला है, याद रखना है world food programme. Next question के ऊपर आते हैं, name the India's first anti radiation missile which was tested from Sukhoi 30 fighter aircraft. तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट कीवर्ड तो यही है, फर्स्ट एंटी रेडिएशन मिसाइल। मेरे ख्याल से सब बच्चों को इसका आंसर पता होगा, आंसर क्या है इसका। और डीआरडीओ ने जो है वो इसको डेवलप किया है और बालासोर ओडिशा में जो है वो इसकी टेस्टिंग जो है वो की गई है। ये एयर टू सरफेस मिसाइल है, याद रखना एयर टू सरफेस मिसाइल, क्योंकि सुखोई 30 से जो है वो इसको लॉन्च किया गया है, तो बाय डिफॉल्ट एयर से सरफेस की तरफ ये आएगी। और ये कौन सी है? रुद्राम वन। तो नाम को याद कर लें, रुद्राम वन जो है वो इसका नाम रखा गया है। ये new generation anti radiation missile है, रुद्राम वन।
नेक्स्ट आते हैं Union Minister of Consumer Affairs, Food and Public Distribution Ramvilas Paswan ji, who passed away recently, हमने अभी किया कि उनका जो एडिशनल चार्ज है वो पीयूष गोयल जी के पास चला गया, was elected from which Lok Sabha constituency, वो कौन सी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी से बिलोंग करते थे, ये आपने मुझे आंसर बताना है। और मेरे ख्याल से सब बच्चों को आंसर पता होगा क्योंकि ये तो सब बच्चों ने एक बार किया जरूर होगा। तो आंसर क्या है इसका? हाजीपुर बिहार से जो है इस कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो क्या करते थे, बिलोंग करते थे। सबसे पहले अगर आप देखोगे वो एलजेपी पार्टी के लीडर थे, ये आपने याद रखना है। He was the leader of Lok Janshakti Party और पहली बार लोकसभा में इलेक्ट हुए थे 1971 में, 1971 में। और उनके नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है कि हाजीपुर में वो हाईएस्ट मार्जिन से जीतते रहे हैं काफी साल तक। तो इसको भी आपने याद रखना है क्योंकि गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है तो आप याद रखेंगे इसको। तो कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी थी? हाजीपुर। नेक्स्ट आते हैं, which state और UT has become the first Har Ghar Jal state by providing FHTC to every rural house, मतलब हर घर तक जल पहुंचाने वाली ऐसी स्टेट कौन सी बन गई है? Functional household tap connections. FHTC का मतलब सब घरों में जो है वो उन्होंने 100% टैप वाटर कनेक्शन जो है वो पहुंचा दिए हैं। ऐसी पहली स्टेट कौन सी बन गई है? तो आंसर बहुत सिंपल है, आंसर है गोवा। तो नाम याद कर लें, गोवा ऐसी पहली स्टेट है जो ये कर चुकी है। नेक्स्ट आते हैं, what is the current repo rate of India. तो याद कर लें करंट रेपो रेट जो वो चल रहा है वो अकॉर्डिंग टू the October जो है वो 4% चल रहा है और रिवर्स रेपो रेट जो है वो पॉइंट सिक्स फाइव जो है वो कम है, मतलब थ्री पॉइंट लिख लें आप, रिवर्स रेपो रेट जो है वो 3.35 चल रहा है इस टाइम पीरियड पे। एमएसएफ मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जो है वो 4.25% है और बैंक रेट बराबर होगा, बैंक रेट जो भी वो भी 4.25% है। तो याद कर लें, इंपॉर्टेंट है, आपको पूछा जा सकता है repo, reverse repo, bank rate और रिवर्स रेपो रेट कितना है। नेक्स्ट आते हैं, defence minister Rajnath Singh laid foundation stone for 450 metre long Nechiphu tunnel in which state और यूटी। तो नेचिफू जो टनल है उसका उद्घाटन जो है, उसका जो फाउंडेशन स्टोन है वो रखा गया राजनाथ सिंह जी के द्वारा रखा गया। ये बाई लेन टनल होगी और ये तवांग डिस्ट्रिक्ट में रखी गई है। इसका जो फाउंडेशन स्टोन है वो तवांग डिस्ट्रिक्ट में रखा गया, जो कि डिस्प्यूटेड टेरिटरी है अरुणाचल प्रदेश और चाइना के बीच में। तो आंसर क्या होगा इसका? अरुणाचल प्रदेश होगा। अरुणाचल प्रदेश याद रख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से इसको बनाया जाएगा क्योंकि ये बॉर्डर एरिया लगता है किसके साथ? चाइना के साथ। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। तो which is the first state और UT in India to go digital in public education. तो कोविड के कारण वैसे तो सब एजुकेशन डिजिटल है, लेकिन ऐसी कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिन्होंने ये अनाउंस कर दिया है कि हम अपने स्कूल्स को, जो हमारा पब्लिक एजुकेशन सेक्टर होगा वो कंप्लीटली डिजिटल होगा। कंप्लीटली क्या होगा? डिजिटल होगा। और ऐसा अनाउंस कर दिया कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने? केरला ने ऐसा अनाउंस कर दिया, क्योंकि केरला मोस्ट लिटरेट है तो वो अपनी लिटरेसी को खोना नहीं चाहते और इसलिए वो पहली स्टेट है जो डिजिटल हो गई है पूरी पब्लिक एजुकेशन के अंदर। मतलब जितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स होंगे, जितनी भी वो एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उसके लिए उन्होंने एक फंड भी बनाया है, Kerala infrastructure and technology for education fund. तो वो इसको जो है वो क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। तो केरला ऐसी पहली state. Next, how many beaches in India have been awarded with blue flag certification by Denmark based Foundation for Environment Education recently? तो ये हम क्वेश्चन जो है वो थर्टीएथ दिसंबर को भी कवर कर चुके हैं, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर की न्यूज को भी कवर कर चुके हैं कि कितनी बीचेस को जो है वो एफ डब्ल्यू जो कि डेनमार्क बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है जो ब्लू फ्लैग प्रोवाइड करती है कि उनकी बीचेस क्लीन हैं, सेफ हैं और कोस्टल एरिया बिल्कुल साफ है। तो ये आ, कितनी बीचेस को ये अवार्ड दिया गया है, मतलब ये फ्लैग दे दिया गया है, आठ बीचेस को ये फ्लैग जो है वो दे दिया गया है। तो याद रखना है इसमें बहुत सी बीचेस लाइक शिवराजपुर गुजरात के अंदर, गोल्डन बीच उड़ीसा के अंदर, कप्पड़ बीच केरला के अंदर, राधानगर अंडमान निकोबार। तो ये आठ तरह की बीचेस को ये जो है ब्लू फ्लैग मिल चुका है और ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है कि कोस्टल एरियाज को हमने साफ रखना है। नेक्स्ट आते हैं, who has won the women single title in one twenty fourth edition of French Open. तो फ्रेंच ओपन को किसने जीत लिया वुमेन कैटेगरी के अंदर, जिसको रोलैंड गैरोस भी कहा जाता है। ये याद कर लें क्योंकि क्वेश्चन आपको ये भी आ सकता है रोलैंड गैरोस जो है वो किस ओपन को कहा जाता है। तो आपको चार ऑप्शन दे देंगे, विंबलडन दे देंगे, यूएस ओपन दे देंगे, फ्रेंच दे देंगे, तो आपने बताना होगा। तो रोलैंड गैरोस या फिर आप कह सकते हो कि फ्रेंच ओपन। तो मेन कैटेगरी में तो राफेल नडाल ने जीता है इसको, लेकिन वुमेन कैटेगरी में इसको किसने जीता है? वुमेन कैटेगरी में जीता है ईगा स्वेतक। तो नाम को याद कर लें, ईगा स्वियातेक। तो कहां से बिलोंग करती हैं ये? ये बिलोंग करती हैं पोलैंड से। कहां से बिलोंग करती हैं? पोलैंड से। इन्होंने सोफिया केनिन को हराया है। सोफिया केनिन यूएसए से बिलोंग करती हैं, मतलब रनर रनर अप कौन थी फ्रेंच ओपन के अंदर? सोफिया केनिन थी। और ईगा स्वियातेक जो हैं वो पोलैंड से बिलोंग करती हैं, इन्होंने वुमेन कैटेगरी के अंदर इसको जीत लिया फ्रेंच ओपन को। और फ्रेंच ओपन मेन कैटेगरी में राफेल नडाल जीते हैं, नोवाक जोकोविक को हरा दिया जो कि सर्बिया से बिलोंग करते हैं। राफेल नडाल जो हैं वो स्पेन से बिलोंग करते हैं। और ये थर्टींथ टाइटल था किसका? राफेल नडाल का। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल याद रखेंगे सर, कोई भी नहीं भूलेंगे इसके अंदर। और एक बात इस क्वेश्चन के अंदर और याद रखेंगे कि राफेल नडाल का ये थर्टींथ टाइम विन था और ये ट्वेंटियथ ग्रैंड स्लैम था जो उन्होंने जीता था। और राफेल नडाल ने रॉजर फेडरर का ऑल टाइम मेन रिकॉर्ड जो ट्वेंटी ग्रैंड स्लैम्स का वो इक्वल कर लिया था इसी फ्रेंच ओपन के थ्रू। तो याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और एक बात और इस न्यूज में आप याद रख सकते हो कि ये पहली पॉलिश टेनिस प्लेयर हैं ईगा स्वियातेक जिन्होंने ये फ्रेंच ओपन जो है वो जीता है या कोई भी ग्रैंड स्लैम जो है वो जीता है। और ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जन्म लेने वाली ऐसी पहला मेल या फीमेल क्रिकेटर में से ऐसी पहली हैं जिन्होंने कोई ग्रैंड स्लैम जीता है। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जन्म लेने वाली ऐसी कोई प्लेयर जिन्होंने इस अवार्ड को जीता है, क्योंकि बहुत ही यंग हैं इसीलिए याद रखना है, नाम बहुत इंपॉर्टेंट हो गए। तो बहुत से क्वेश्चन इसके अंदर कवर हो गए। Which state government has formed the first of its kind welfare board for the upliftment of the farmers? तो एक डिपार्टमेंट बना दिया उस स्टेट ने ताकि फार्मर्स को कोई भी प्रॉब्लम ना आए, सिर्फ फार्मर्स को अपलिफ्ट करने के लिए, जिसका नाम क्या रखा गया है, कृषक कशामदनी बोर्ड, जिसको नाम देते हैं फार्मर्स वेलफेयर फंड बोर्ड। और ये कौन सी गवर्नमेंट है? अगेन केरला गवर्नमेंट है, ताकि फार्मर्स को किसी भी तरह की प्रॉब्लम ना आए। और नाम रखा गया है केरला कृषक शेमादनी बोर्ड, कशामदनी बोर्ड, और जिसका नाम क्या है इंग्लिश में हम कहेंगे Kerala farmers welfare fund board, और वो बनाया है केरला के अंदर। और ऐसी वो पहली स्टेट गवर्नमेंट बन गई है जिसने फार्मर्स के लिए ऐसा कोई बोर्ड जो है वो बनाया है। तो याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Next, name the organization which has released the report titled The Human Cost of Disasters, an Overview of the Last 20 Years. मतलब 2000 से लेकर 2019, मतलब ये 20 साल का जो उसमें बताया गया है कि लोगों को क्या नुकसान हुआ है, किस तरह से जो है वो सिचुएशंस चेंज हुई हैं। तो ये रिपोर्ट जो है वो किसने रिलीज की है? तो ये रिपोर्ट रिलीज की है United Nation Office for Disaster Risk Reduction, कि किस तरह से हम डिजास्टर को कम कर सकते हैं। ऑलरेडी हमारे पास एक एक्ट है, National Disaster Management Act of 2005, उसके थ्रू हम भी इसको इंप्लीमेंट करते हैं, लेकिन इस रिपोर्ट में और भी चीजें जो हैं वो बताई हुई हैं। तो याद रखना है किसने इसको लॉन्च किया है। और ये बहुत ही खास है क्योंकि International Day for Risk Disaster Risk Reduction जो है वो हम थर्टीन October को सेलिब्रेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, according to Reserve Bank of India digital payment increased at a compounded annually growth rate of from financial year 2015-16 to 19-20। तो बाय डिफॉल्ट डीमोनेटाइजेशन हुआ, या आप कह सकते हो डिजिटल पेमेंट का ट्रेंड उसी टाइम पीरियड पे इंडिया में इंक्रीज हो गया था, कोविड के कारण और इंक्रीज हो गया। तो अब इन पांच सालों के अंदर जो है वो कितना परसेंटेज जो है वो चेंज आ चुका है, तो वो चेंज जो है वो 55.1% है। 55.1% जो है वो चेंज आ चुका है डिजिटल पेमेंट्स के अंदर। नेक्स्ट आते हैं, who heads the panel formulated by central government to streamline telecom spectrum allocation. तो किस तरह से, क्योंकि आपको पता है कि टेलीकॉम घोटाला बहुत ही फेमस फोर जी घोटाला, और आपने ये बताना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक पैनल बनाया है ताकि टेलीकॉम स्पेक्ट्रम किस तरह से बांटे जाएंगे, किस तरह से दिए जाएंगे, इसके लिए कमेटी का गठन जो है वो उन्होंने कर दिया है। और वो हमारे पुराने होम सेक्रेटरी रह चुके हैं, मतलब बहुत ही फेमस कैबिनेट सेक्रेटरी हैं, उनका नाम क्या है, राजीव गौबा। तो नाम याद कर लें, राजीव गौबा होम सेक्रेटरी पहले रह चुके हैं और भी कई डिपार्टमेंट्स में सेक्रेटरी रह चुके हैं, डिफेंस रह चुके हैं, रेलवे रह चुके हैं, टेलीकॉम रह चुके हैं, इसलिए इनको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, तो उनको बनाया गया है टेलीकॉम स्पेक्ट्रम एलोकेशन का जो है वो उनका हेड बनाया गया है। नेक्स्ट आते हैं Union Textile Minister Smriti Irani launched first ever brand and logo for Indian cotton. यहीं तक न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है। On the occasion of World Cotton Day जो कि सेवन्थ October को सेलिब्रेट किया जाता है। तो दो क्वेश्चन इसमें आपको मिल गए हैं क्वेश्चन के अंदर ही, World Cotton Day seventh October को, और आपने बताना है इंडियन प्रीमियम कॉटन का नाम क्या है जो कि वर्ल्ड कॉटन ट्रेड के नाम से बहुत ही ज्यादा फेमस है और उसका ट्रेड जो है वो हम बहुत ही अच्छे से करते हैं और याद रखना है। और उसका ब्रांड और लोगो जो है वो लॉन्च किया गया है और नाम क्या है, कस्तूरी कॉटन। तो आंसर क्या होगा इसका, थर्ड होगा। और ये one of the most important question of the month में आप इसको मार्क कर लें। और याद रखना है इंडिया इसका 51% टोटल ऑर्गेनिक ट्रेड करता है इसी कॉटन का। ये बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही प्योर है, इसकी ब्राइटनेस बहुत ज्यादा है, व्हाइटनेस बहुत ज्यादा है, तो ये आप याद रख लें कस्तूरी कॉटन। नेक्स्ट आते हैं, who among the following has been appointed as the new deputy governor of Reserve Bank of India. क्योंकि एक पोजीशन काफी टाइम से खाली थी तो किसको अब बनाया गया है new deputy governor of Reserve Bank of India. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फिर से one of the most important question में इसको मार्क कर लें। और क्वेश्चन के चांस तो आपको पता ही है कि 99% चांस है कि ये आएगा ही आएगा, क्योंकि आपको पता है कि जो रिजाइन कर गए थे, जो पहले डिप्टी गवर्नर थे वो रिजाइन कर गए थे, तो अब नए जो है वो लगाए गए हैं। आंसर क्या होगा, एम राजेश्वर राव। तो बहुत ही सिंपल आंसर, सब बच्चे सही आंसर बता रहे हैं। और ये फोर्थ डिप्टी गवर्नर होंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। और एन एस विश्वनाथन जो कि रिजाइन कर गए थे मार्च 2020 में अपनी टर्म को पूरा करने से पहले ही, तो आपको ये भी पूछा जा सकता है कि किसने रिजाइन किया था, तो वो एन एस विश्वनाथन थे, तो वो भी आप याद कर लेना, एन एस विश्वनाथन। और किसने जगह ली है, एम राजेश्वर राव ने। नेक्स्ट आते हैं, Jewar airport is located in which state. और जेवार एयरपोर्ट का नाम भी जो है वो उसी के हिसाब से रख दिया गया है। और जेवार एयरपोर्ट जो है वो कहाँ पे, उत्तर प्रदेश में है। और इसका नया नाम क्या होगा, Noida international green airport, Noida international green airport. तो इसका नाम भी जो है वो आपने याद रखना है, या नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से भी जान सकते हैं आप इसको। नेक्स्ट आते हैं, what is the minimum limit of real time gross settlement transfer. एक स्टैटिक क्वेश्चन आपके सामने आ गया है कि मिनिमम टू मिनिमम आरटीजीएस की लिमिट जो है वो कितनी है, कितने रुपए पे ही होगा, इससे कम जो है वो नेफ्ट किया जाएगा। तो वैसे आजकल कोई डिफरेंस रह नहीं गया है, लेकिन फिर भी एक क्वेश्चन बनता है तो आप यहां से कवर कर सकते हैं। तो आरटीजीएस की मिनिमम लिमिट कितनी है, दो लाख रुपए है। आरटीजीएस की मिनिमम लिमिट टू लाख रुपीस है और मैक्सिमम कोई सीलिंग नहीं है इसके ऊपर, लेकिन मिनिमम जो है वो कितना होगा, दो लाख होगा। लेकिन आरबीआई ने ये क्लियर कर दिया था कि जितनी भी ट्रांजैक्शंस हैं वो नेफ्ट से की जा सकती हैं ट्वेंटी फोर इंटू सेवन।
Next, Mount Kilimanjaro the highest peak in Africa is located in which country? तो माउंट किलिमंजारो आपको पता है कि अफ्रीका की हाईएस्ट माउंटेन है, ये अफ्रीका की कौन सी कंट्री में स्थित है? तो आंसर बहुत ही सिंपल है, आंसर क्या होगा? माउंट किलिमंजारो जो है वो आपको मिलेगी तंजानिया के अंदर। तो आंसर क्या होगा? फर्स्ट आंसर होगा। और जो बच्चे आंसर कर रहे हैं, I am really proud of you guys, आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। मैं सबके आंसर देख रहा हूं चैट के अंदर और बहुत ही अच्छे से आप लोग जो है वो परफॉर्म कर रहे हैं। Tanzania. Next, union cabinet has approved implementation of which project to strengthen school education system, और वर्ल्ड बैंक उसको जो है वो क्या कर रहा है? फंड कर रहा है। तो उस आपने प्रोग्राम का नाम बताना है कि क्या नाम होगा जिसको जो है वो वर्ल्ड बैंक भी क्या कर रहा है, फंड कर रहा है। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर अगेन जो है वो बहुत सिंपल है, आंसर क्या होगा? स्टार्स। क्या नाम होगा? स्टार्स। तो स्टार्स का यहां पे मीनिंग क्या है? स्टार्स का मतलब है strengthening teaching and learning and results for states. ध्यान से सुनना है, strengthening teaching learning and results for state, कि टीचिंग को इंप्रूव करना है, लर्निंग को इंप्रूव करना है, रिजल्ट को इंप्रूव करना है स्टेट्स के। तो उसके लिए कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया गया? स्टार्स, और वो वर्ल्ड बैंक की सहायता से लॉन्च किया गया एजुकेशन प्रोग्राम है। नेक्स्ट आते हैं अगला question, the national authority of ship recycling will be set in which state? तो कौन सी जगह पे जो है वो एक शिप रिसाइकलिंग जो है वो एक जगह बनाई जाएगी उसके लिए, ताकि शिप्स को रिसाइकल किया जा सके, उसको दोबारा से यूज करने लायक बनाया जा सके। तो वो आपने आंसर बताना था। तो आंसर क्या है इसका? आंसर अगेन स्टेट कौन सी है? गांधीनगर, गुजरात। और बहुत से बच्चे सही आंसर दे रहे हैं बिल्कुल, इसका मतलब उनकी तैयारी बिल्कुल सफिशिएंट है, फटाफट रिवाइज करते जा रहे हैं और बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे। गांधीनगर गुजरात इसका क्या होगा? आंसर होगा। Next, name the life insurance product which has been reintroduced by the IRDAI and made it mandatory to all life insurance company from 1st Jan to 2021। मतलब आज से बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज हो गई है, आज से ये लागू हो जाएगा कि लाइफ इंश्योरेंस प्रोडक्ट के नाम से आईआरडीआई ने ये कंपलसरी कर दिया है कि सारी कंपनीज को कि ये पॉलिसी जो है वो आपने जो है वो लॉन्च जो है वो रिलीज करनी है गाइडलाइंस के थ्रू, और ये स्टैंडर्ड लाइफ इंश्योरेंस होगी, मतलब हर प्रोडक्ट के अंदर आपको ये चीज तो मिलेगी ही मिलेगी। और आंसर क्या होगा इसका? सरल जीवन बीमा। तो याद कर लें सरल जीवन बीमा, और ये आज से हर इंश्योरेंस पॉलिसी में जो है वो आईआरडीए की स्टैंडर्ड लाइफ इंश्योरेंस प्रोडक्ट के नाम से जाना जाएगा, सरल जीवन बीमा। नेक्स्ट आते हैं, Hindustan Zinc Limited signed a MOU with which state to set up world biggest zinc smelter plant. तो आ, सबसे बड़ा स्मेल्टर प्लांट जिंक से रिलेटेड जो है वो लगाया जा रहा है, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड की तरफ से इसको लगाया जा रहा है, और किसके साथ उन्होंने जो है वो साइन किया है? तो हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड जो है वो वेदांता लिमिटेड की एक सब्सिडरी है, उन्होंने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया। फिर से कौन सी स्टेट आ गई हमारे पास? गुजरात स्टेट आ गई है। ऑलरेडी अभी हम क्वेश्चन करके हटे हैं कि शिप रिसाइकलिंग का जो प्लांट है वो भी कहां पे लगाया जा रहा है, वो भी गांधीनगर गुजरात में लगाया जा रहा है।
और जिंक लिमिटेड का जो जिंक स्मेल्टर प्लांट है वो भी जो है वो यहाँ पे लगाया जा रहा है। तो याद रखना इसको। और ये फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है कि इस तरह से जो है वो लगाया जाएगा। और इसका मेन इनिशिएटिव यही है कि कोई भी लिक्विड डिस्चार्ज नहीं होना चाहिए, कोई जो है वो जिंक जो है वो खराब नहीं करेगा किसी को, हम उसको दोबारा से क्या कर लेंगे, यूज कर लेंगे। तो ये गुजरात में लगाया जा रहा है। Next, what was the theme for Global Hand Washing Day 2020 which was celebrated on 15th October? और एनुअली इसी दिन जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है 15th October को। तो उसका आपने थीम बताना है। थीम इसलिए इंपॉर्टेंट है कोविड के कारण। और हैंड हाइजीन फॉर ऑल इसका क्या रहेगा, थीम रहेगा। तो आंसर क्या होगा, थ्री होगा। और सब बच्चे आंसर बिल्कुल सही बता रहे हैं, खास करके जो बच्चे आंसर बता रहे हैं मुझे उनके ऊपर बहुत ज्यादा गर्व है, क्योंकि उनकी तैयारी जो है वो पूरी है और वो बहुत अच्छे से एग्जाम को परफॉर्म करके आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, जो Zojila tunnel in Jammu and Kashmir provides all weather connectivity between Srinagar valley and which city? कौन सी सिटी को श्रीनगर वैली के साथ जोड़ेगा जो जोजिला टनल है? तो आंसर इसका बहुत ही सिंपल है, एक स्टैटिक क्वेश्चन में आप इसको कवर कर सकते हैं, क्योंकि 14.15 किलोमीटर का जोजिला टनल जम्मू कश्मीर में है, ये सबको पता है। और ये दो जगह को कनेक्ट करेगा, श्रीनगर वैली को लेह के साथ क्या करेगा, कनेक्ट करेगा, लेह के साथ कनेक्ट करेगा। तो अटल टनल मनाली से लाहौल स्पीति तक चलती है और जोजिला टनल लेह से लेके श्रीनगर तक चलती है। तो सिंपल याद रखना है। और ये लॉन्गेस्ट बाई डायरेक्शनल रोड है पूरे एशिया की, लॉन्गेस्ट बाई डायरेक्शनल रोड है। लेकिन अभी और भी जो है वो न्यूज में आ चुकी है, तो आप कह सकते हो one of the longest bi directional road है एशिया की। नेक्स्ट आते हैं, who has virtually launch the Kapila Kalam programme for intellectual property literacy and awareness campaign, ताकि जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी से रिलेटेड है लोगों को नॉलेज दी जा सके, तो उसके लिए एक कलम प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट किया गया है, जिसका नाम है कपिला, जिसका नाम है Kalam programme for intellectual property literacy and awareness campaign. तो ये किसने लॉन्च किया? By default ministry of education की तरफ से लॉन्च किया गया। तो यूनियन मिनिस्टर कौन है? रमेश पोखरियाल निशांक जी। तो उन्होंने इसको लॉन्च किया है, क्योंकि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लिटरेसी वीक जो है वो मनाया गया फिफ्टींथ अक्टूबर से लेके thirty sorry twenty third of October तक। तो पूरा सप्ताह जो है वो इसको मनाया गया इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लिटरेसी वीक के नाम से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, which country will receive its first submarine namely INS Sindhuvir from India? हमने थर्टीएथ ऑफ दिसंबर की न्यूज में इसको कवर किया, थर्टी फर्स्ट में कवर किया हमने आईएनएस सिंधुवीर। आईएनएस सिंधुवीर जो है वो कौन सी नेवी जो है वो अपने अंडर कंडक्ट कर रही है? वो कर रही है म्यांमार। तो नाम याद कर लें, म्यांमार। हमने थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर की न्यूज को कवर किया, कल ही हमने इस न्यूज को कवर किया है, तो इसको आप याद कर लें।
Next, which bank signed a MOU with Ministry of Housing and Urban Affairs and Small Industries Development Bank of India to pay subsidy to street vendors under the Prime Minister Svanidhi scheme? कौन से बैंक ने एमओयू साइन किया है Ministry of Housing and Urban Affairs के साथ और सिडबी के साथ कि आप जो हैं सब्सिडी पे करेंगे जो स्ट्रीट वेंडर्स को जो दो दो हजार रुपए दिए जाते हैं पीएम स्वनिधि के अंदर, तो वो कौन सा बैंक पे किया करेगा? तो नाम सिंपल हो गया, नाम क्या है? इंडियन बैंक। तो आंसर क्या होगा? फोर्थ, मतलब इंडियन बैंक के साथ ये टाई अप जो है वो किया गया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडियन बैंक के याद कर लें क्योंकि ये स्कीम के अंदर जो है वो पैसों को लोगों तक पहुंचाएगा। Next, which is the first small finance bank to go live under the bank sponsorship program, become sponsor of the Ashok Nagar Cooperative Bank. और ये ऐसा पहला स्मॉल फाइनेंस बैंक है जो लाइव गया है बैंक स्पॉन्सरशिप के अंदर, और वो किसको स्पॉन्सर करेगा? अशोक नगर कोऑपरेटिव बैंक को। लेकिन ज्यादातर आपने देखा है स्पॉन्सर बैंक्स बहुत बड़े बैंक होते हैं, लाइक एसबीआई हो गया, आईसीआईसीआई हो गया, लेकिन ये पहला स्मॉल फाइनेंस बैंक बन गया जो स्पॉन्सर करेगा किसी और बैंक को। तो ये कौन से कोऑपरेटिव बैंक को कर रहा है? ये कर रहा है अशोक नगर कोऑपरेटिव बैंक को। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा जन स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो आंसर होगा इसका fourth, Jan small finance bank. Next आते हैं, which country has been re elected re-elected as co-president of the International Solar Alliance for a term of two years at the third Assembly of International Solar Alliance held virtually. तो आपने बताना है कौन सी कंट्री को इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अंदर जो है वो शामिल कर लिया गया है। दो साल का जो है वो एज ए को प्रेसिडेंट का उनका टाइम पीरियड होगा। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर बहुत सिंपल है अगेन, आंसर क्या होगा इसका? फ्रांस होगा। जो बच्चे बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं बहुत ही अच्छा कर रहे हैं और उनका एग्जाम बहुत ही जल्दी जो है वो क्लियर होने वाला है। 2021 सबका एग्जाम क्लियर करे। अगर आप बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे, Current Affairs को करते रहेंगे तो आपका एग्जाम जरूर क्लियर होगा। फ्रांस इसका आंसर होगा। Next, who has been elected as the chairman of Indian Bank Association for 2020-21? Most most important question में इसको मार्क कर लें। इंडियन बैंक एसोसिएशन आईबीए के चेयरमैन जो है वो किसको बनाया गया है? तो राजकिरण राय जी को इसका चेयरमैन बनाया गया। फोर्थ आंसर होगा। वीडियो को पॉज कर लिया करें मेरे आंसर से पहले ताकि आप अपने आंसर को इवेल्युएट कर सके कि सही है या नहीं है। और आ, आपको पता है कि दिनेश कुमार खरा जी को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का चेयरमैन बनाया गया है और अभी जो है वो हम बात कर रहे हैं इंडियन बैंक एसोसिएशन की, उसका कौन होगा? Rajkiran Rai ji. Rajkiran Rai ji already MD and CEO हैं किसके? कौन से बैंक के? यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया के, ये भी, sorry Union Bank of India के। तो ये भी आपने याद कर लेना, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एमडी और सीईओ हैं, तो इसलिए आप इनका नाम जो है वो याद रखेंगे। इससे पहले रजनीश कुमार थे, आ, जो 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 है वो अब चले गए हैं क्योंकि वो एसबीआई से भी चले गए हैं, तो इसका मतलब नाम याद रखना है राजकिरण राय जी।
नेक्स्ट आते हैं क्रिकेटर उमर गुल और Umar Gul who announced retirement recently played for which country. किस कंट्री के लिए उमर गुल जो है वो खेले हैं? तो आंसर क्या होगा इसका? अगेन बहुत ही सिंपल आंसर है, जो बच्चे क्रिकेट देखते हैं आंसर क्या होगा? पाकिस्तान होगा। और बहुत ही फेमस जो है वो बॉलर रहे हैं पाकिस्तान के, और ये मात्र छत्तीस, थर्टी सिक्स ईयर्स ओल्ड थे, इन्होंने अपनी रिटायरमेंट जो है वो घोषित कर दी है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, which bank has signed a memorandum of understanding with Mahindra and Mahindra for tractor finance business. तो ट्रैक्टर फाइनेंस बिजनेस के लिए जो है वो किस बैंक ने जो है वो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया महिंद्रा एंड महिंद्रा के साथ, क्योंकि बहुत ही फेमस ट्रैक्टर बनाने वाली कंपनी है और ये साइन किया है बैंक ऑफ बड़ौदा ने। तो याद कर लेने, बैंक ऑफ बड़ौदा या बैंक ऑफ बड़ौदा ने जो है वो इसको साइन किया ताकि वो महिंद्रा एंड महिंद्रा के साथ ट्रैक्टर को फाइनेंस कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, who has been elected as the prime minister of New Zealand. बहुत ही फेमस क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्योंकि उन्हीं के अंदर जो है वो हमारी एक इंडियन ओरिजिन की आ, लेडी को जो है वो मिनिस्टर बनाया गया है। तो वो भी क्वेश्चन हम कवर करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल हम कर रहे हैं कि वो प्राइम मिनिस्टर कौन चुनी गई हैं, तो वो चुनी गई है जसिंदा आर्डन। और इनकी ऑटोबायोग्राफी के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन वो भी आगे, अगले किसी क्वेश्चन में हम उसको कवर करेंगे, क्योंकि वो नवंबर में आएगा तो नवंबर में हम उसको जरूर कवर करेंगे। लेकिन ये कौन सी पार्टी से बिलोंग करती हैं? ये लेबर पार्टी से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट आते हैं, which edition of the India Sri Lanka maritime exercise SLINEX. अब आपको क्वेश्चन के अंदर ही पता लग गया इंडिया श्रीलंका की जो एक्सरसाइज है वो स्लाइनेक्स है, और वो आ, जो है वो कहाँ पे हुई है ये आपने जो है वो मुझे बताना है। कौन सी एडिशन का जो है वो मतलब कौन से नंबर का एडिशन था इंडिया श्रीलंका की जो मैरीटाइम एक्सरसाइज है स्लाइनेक्स, और ये हुई कहाँ पे? त्रिंकोमाले श्रीलंका में। ये नहीं बताना कहाँ पे हुई है क्योंकि वो तो क्वेश्चनर ही बता रहा है। त्रिंको त्रिंकोमाले श्रीलंका के अंदर ये एक्सरसाइज हुई है, और स्लाइनेक्स इंडिया और श्रीलंका के बीच में, और कौन सा एडिशन था ये आपने मुझे बताना है। आंसर क्या है इसका? एट्थ एडिशन था जो इस बार हुआ है इंडिया और श्रीलंका के बीच में। तो क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि स्लाइनेक्स की कौन सी दो कंट्रीज के बीच में, और इस बार कहां पे इंडक्ट हुई है ये ये हुई है श्रीलंका के अंदर। नेक्स्ट आते हैं, which is the world first country to attach facial verification in the national identification database. तो जैसे हमारा फिंगरप्रिंट्स है लेते आधार कार्ड के अंदर, फेशियल रिकॉग्नाइजेशन भी उसमें एडेड है, लेकिन एज ए नेशनल आइडेंटिफिकेशन के बेस पे फेशियल रिकॉग्नाइजेशन जो है वो जरूरी कर दिया गया है। तो उसको नाम भी ये दिया गया है Singpass face verification, Singpass face verification. तो नाम से पता लग गया कौन सी कंट्री की बात कर रहा हूं, सिंगापुर की बात हो रही है यहाँ पे, सिंगापुर की। नेक्स्ट आते हैं, और इस बार आपको पता होना चाहिए कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो मीटिंग है वो भी कहां पे हो रही है, सिंगापुर में हो रही है 2021 की। Next, name the person who has won the gold medal in the women event 60 point competition in the Sheikh Russel International Air Rifle Championship 2020।
किसने गोल्ड मेडल जीता है वुमेन इवेंट के अंदर, और नाम बहुत ही फेमस है क्योंकि उनको फिकी की तरफ से भी जो है वो प्लेयर ऑफ द ईयर का अवार्ड जो है वो मिल चुका है। और मैं आपको हिंट दे रहा हूं ताकि आप आंसर बता सकें, क्योंकि बहुत सी चीजें हैं जो एक न्यूज़ के अंदर ही हम पंद्रह मिनट लगा के कवर कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल हमारे पास क्वेश्चंस ज़्यादा हैं, टाइम कम है, तो मैं फटाफट आपके क्वेश्चंस को रिवाइज करवाना चाहता हूं। तो हम रिवीजन कर रहे हैं, ना कि क्वेश्चंस को डिस्कस करना है। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा इलेवनिल वलरिवन। तो नाम को जरूर याद करें, इलेवनिल, चाहे ओनली इलेवनिल याद करें। इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, ये इंडिया से बिलोंग करती हैं, और सिल्वर मेडल जो है वो जीता था शियोरी हिरोता ने, वो जापान से बिलोंग करती हैं, और ब्रॉन्ज मेडल जो है वो विद्या ने जीता था, वो इंडोनेशिया से बिलोंग करती हैं। लेकिन हमें गोल्ड मेडल याद रखना है। और कौन सी गेम की बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं शूटिंग की। और ये नाम क्या है? Sheikh Russel international air rifle championship. इसके अंदर इन्होंने जो है वो गोल्ड मेडल जीता है। नाम को भूलना नहीं है, नाम याद कर लें क्योंकि फिकी की तरफ से भी इनको अवार्ड मिल चुका है। Next, India's first multi modal logistic park will be developed in which state? तो पहला होगा लॉजिस्टिक पार्क जिसमें ट्रांसपोर्ट से लेके हर तरह की चीज जो है वो उपलब्ध होगी। और ये कौन सी स्टेट में बनाया जा रहा है लॉजिस्टिक पार्क? ये बनाया जा रहा है असम के अंदर। और इंडिया का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क होगा, ये मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क होगा जो एयर के साथ कनेक्टिविटी है, रोड के साथ, रेल के साथ, वाटरवे के साथ जो है वो कनेक्टिविटी इसकी होगी, और ये असम के अंदर बनाया जा रहा है। नेक्स्ट आते हैं, who heads the market data advisory committee constituted by SEBI. तो security exchange board of India की तरफ से ये कमेटी बनाई गई है और इसके हेड जो है वो कौन होंगे? इसके हेड कौन होंगे? इनके हेड होंगे मधाबी पुरी बुच। तो नाम को याद कर लें, who heads the market data advisory committee for constituted by the SEBI, कि किस तरह से आ, जो है वो आ, आगे जाके हम चीज़ों को स्टॉक एक्सचेंजेस के अंदर चेंज कर सकते हैं, किस तरह से जो है वो और ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा सकते हैं, किस तरह से लोगों का पैसा बचाया जा सकता है। तो ये पूरा डेटा जो है वो ये कमेटी जो है वो बना के देगी। और कौन है इसके चेयरमैन? मधाबी पुरी बुच और बक, किसी भी तरह से नाम याद कर सकते हैं, मधाबी जो पूरी पूरा नाम जो है वो याद कर ले। नेक्स्ट आते हैं, which bank in collaboration with IIT Madras incubation cell has launched an exclusive credit facility of up to rupees fifty crore for startups namely Ind Springboard, मतलब इंडिया स्प्रिंग बोर्ड। तो इंड स्प्रिंग बोर्ड नाम से जो है वो एक आप कह सकते हो कि क्रेडिट फैसिलिटी बना दी है जिसमें अप टू फिफ्टी करोड़ रुपीस का लोन दिया जाएगा, और वो आईआईटी मद्रास इंक्यूबेशन सेल और साथ में किस बैंक के साथ मिलके जो है वो ये किया जा रहा है ताकि नए नए स्टार्टअप्स जो है वो खोले जा सकें। और याद रखना है इसका नाम है इंड स्प्रिंग बोर्ड। आपको ये भी पूछा जा सकता है कि इंड स्प्रिंग बोर्ड जो है वो किसका है, तो आईआईटी मद्रास का है। और इंड का मतलब मैं किस बैंक की बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं इंडियन बैंक की बात कर रहा हूं। तो याद रखना इंडियन बैंक के साथ ये मिलके हुआ है। अभी अभी हमने क्वेश्चन किया है कि प्राइम मिनिस्टर स्वनिधि के अंदर भी कौन पेमेंट्स पे करेगा, इंडियन बैंक जो है वो पे करेगा।
नेक्स्ट आते हैं, which edition of India's international science festival 2020 headed by CSIR will be held virtually from twenty second to twenty fifth of December 2020। तो अब जगह तो पूछी नहीं जा सकती क्योंकि जगह तो वर्चुअली हुई है, तो जगह तो आ नहीं सकती। तो इसलिए आपके पास क्वेश्चन क्या आना है कि एज ए नंबर वाइज कौन सी इंडियाज इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल जो है वो हुआ है। ये जो ministry of science and technology earth sciences हैं उनकी तरफ से ये ऑर्गेनाइज किया गया। हर्षवर्धन जी उसके यूनियन मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये सिक्स्थ नंबर की सिक्स्थ नंबर की इंडियाज इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का उद्घाटन किया, लेकिन ये वर्चुअली हुई है और सीएसआईआर की तरफ से, मतलब council of scientific and industrial research की तरफ से इसको सपोर्ट किया गया। तो याद रखना है, सिक्स्थ होगी इस बार। Next, the principality of Andorra और Andorra formally joined the International Monetary Fund as a which member, मतलब एज ए नंबर वाइज कौन सा मेंबर बन गया अंडोरा कंट्री। तो पहले 189 कंट्रीज मेंबर थी आईएमएफ की, तो बाय डिफॉल्ट नाम से क्लियर है कि कौन सा होगा, 190th member जो है वो अंडोरा बन चुका है आईएमएफ का। आईएमएफ का हेडक्वार्टर आपको पता है वॉशिंगटन डीसी यूएसए। तो बिल्कुल याद रखना है अंडोरा कंट्री जो रिसेंटली मेंबर बनी है, ये क्वेश्चन आएगा आपको। Next, which project has won 2020 Brunel Medal for Excellence in the Civil Engineering at the Annual Institution of Civil Engineers Award 2020? तो सिविल इंजीनियरिंग अवार्ड 2020 में किसको बहुत ही अच्छा सिविल इंजीनियरिंग का प्रोजेक्ट तैयार करने के लिए जो है वो अवार्ड जो है वो मिला है, मतलब कौन से प्रोजेक्ट को वो अवार्ड मिला है, तो ये आपने बताना था। और ये एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है और नाम से पता लग रहा है उसका नाम क्या है, मांग देचू हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, जो कि कौन सी कंट्री से बिलोंग करता है, भूटान से बिलोंग करता है। और इसकी खास बात क्या है कि इंडिया ने इसको फंड किया था, इंडिया ने इसको फंड किया था और 70% इंडिया ने इसमें लोन दिया था, मतलब वो पैसा चुकाना है भूटान ने, और 30% इसमें ग्रांट दी गई थी, मतलब वो एड टाइप था कि एक तरह से वो पैसा जो है वो वापस नहीं आएगा, तो 70% जो है वो इसमें लोन था। तो याद रखना है मांग देचू पावर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, और इंडिया ने इसको फंड किया था और कहां पे है, भूटान के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, Kati Bihu is the festival celebrated in which state. नाम से ही पता लग रहा है बिहू आ चुका है, तो बिहू मतलब जो है वो किसका फेस्टिवल है, एग्रीकल्चरल फेस्टिवल है। और तीन बिहू फेस्टिवल जो है वो लगते हैं। कटी बिहू फेस्टिवल जो है उसमें बहुत ज्यादा फेमस है, बहुत ज्यादा फेमस है। इसको आ, कंगाली बिहू भी कहा जाता है या कंगली बिहू भी कहा जाता है। कंगली बिहू का मतलब होता है कि आ, मतलब गरीब लोगों का फेस्टिवल, that is the Kangali या कंगली। तो ये कौन सी स्टेट की बात कर रहा हूं मैं, असम की। तो तीन तरह के बिहू फेस्टिवल होते हैं, जिसमें से एक कौन सा है, कटी बिहू या कंगाली या Kangali Bihu. Next, Nazca lines in the UNESCO heritage site located in which country. तो नाज़का लाइंस जो हैं, तो नाज़का एक प्लेट भी है, तो आपने बताना है कि नाज़का लाइंस जो हैं वो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आता है और वो कौन सी कंट्री में स्थित है। तो नाज़का जो लाइंस हैं वो बेसिकली कौन सी कंट्री में है, वो आपको मिल जाएंगी पेरू के अंदर। कहाँ पे मिल जाएंगी, पेरू के अंदर। तो याद रखना एक स्ट्रेटेजी जीके का क्वेश्चन आप यहाँ पे कवर कर सकते हो।
Next, which organisation released a report title human mobility shared opportunities. तो अगर हम मतलब मूव करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे तो बाय डिफॉल्ट जो है वो अपॉर्चुनिटीज बढ़ती हैं, कल्चर भी शेयर होता है, हर तरह की चीज़ें जो है वो शेयर होती हैं। तो माइग्रेशन जो है वो बहुत ज़रूरी है रेगुलर, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण कहीं ना कहीं इसके ऊपर जो है वो स्टॉप लग चुका है। और ये रिपोर्ट जो है वो किसकी तरफ से प्रकाशित की गई है? ये प्रकाशित की गई है, याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम की तरफ से। तो इसका मतलब आंसर क्या होगा? इसका बी होगा, यूएनडीपी की तरफ से इसको प्रकाशित किया गया। नेक्स्ट आते हैं, in a regulatory framework for housing finance companies RBI fix the minimum net owned fund size for housing finance companies at what amount. तो मिनिमम टू मिनिमम इतना अमाउंट होना चाहिए तभी आप जो है वो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी जो है उसके अंदर जो है वो आप आ, जा सकते हैं, उसी को जो है वो आप आगे बढ़ा सकते हैं। और वो मिनिमम टू मिनिमम अमाउंट कितनी हाउसिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन के लिए? 25 करोड़। तो ये आपके पास मिनिमम नेट ओन्ड फंड होना चाहिए तभी जो है वो आप हाउसिंग फाइनेंस कंपनी के अंदर जो है वो दाखिल हो सकते हैं। तो 25 करोड़ रुपीस ये मिनिमम अमाउंट होनी चाहिए। नेक्स्ट आते हैं, which is the top district of India for implementing the Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana programme. कौन सी डिस्ट्रिक्ट जो है वो सबसे बेहतरी जो है वो ग्राम सड़क योजना, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को इंप्लीमेंट करने में आगे रही है। और मैं बात कर रहा हूं वो हिमाचल प्रदेश की, और अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करूंगा तो वो मंडी डिस्ट्रिक्ट होगी, क्योंकि ये विलेज लेवल पे और म्यूनसिपैलिटी लेवल पे इसको अप्लाई किया जाता है। और याद रखना है इन्होंने थर्टी डिस्ट्रिक्ट्स की जो है वो लिस्ट जारी की थी, जिसके अंदर मंडी जो है वो पहले स्थान पे होगा और थर्टी डिस्ट्रिक्ट में पहला स्थान जो है वो मंडी का है। और हिमाचल प्रदेश के अंदर मंडी जो है वो एक डिस्ट्रिक्ट है। नेक्स्ट आते हैं, the name of the first Ramsar site of Uttarakhand which got recognition recently. अब इंडिया में जो है वो बहुत ज़्यादा रामसर साइट्स हो गई हैं, फोर्टी टू रामसर साइट्स जो है वो आपको मिल जाएंगे इंडिया के अंदर। रिसेंटली जो है वो लेह के अंदर जो है वो ऐड हो चुकी है, लेह लद्दाख के अंदर। और अभी जो मैं बात कर रहा हूँ फर्स्ट रामसर साइट उत्तराखंड की बात कर रहा हूँ, और उसका आंसर क्या होगा? असान कंजर्वेशन रिजर्व। तो नाम को याद कर लें, असान कंजर्वेशन रिजर्व पहली रामसर साइट है उत्तराखंड की और ये देहरादून के एरिया में आती है, तो याद रखना इसको। Next, which state is going to develop India's first sand dune park with the assistance of World Bank? World Bank की तरफ से असिस्टेंस मिल रहा है कि आप एक सैंड ड्यून पार्क बनाएं, मिट्टी का एक जो है वो छोटे छोटे टीले खड़े करके जो है वो आप उसको बना सकते हो। और ये कौन सी स्टेट को बनाने के लिए कहा गया है, ये कौन सी स्टेट बनाएगी? गोवा इसको बनाएगा। गोवा हम पहले भी कर चुके हैं, पानी पहुंचाने वाला, टैप वाटर पहुंचाने वाली पहली स्टेट जो है वो गोवा है। Next, which company in association with Delhi Metro Rail Corporation has launched a multi-purpose credit card for Delhi Metro commuters? तो मल्टीपर्पज कार्ड जो है वो लॉन्च किया गया है दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन की तरफ से, उसमें सहयोग रहेगा और वो एक तरह का क्रेडिट कार्ड भी होगा और एक तरह का मेट्रो स्मार्ट कार्ड भी होगा, तो आप उसको दोनों तरह से यूज कर सकते हैं।
और मैंने ये क्वेश्चन पहले भी कवर किया है कि अश्विनी कुमार तिवारी जी जिसके एमडी और सीईओ हैं, उसी बैंक के कार्ड ने इसको स्टार्ट किया है। और आंसर क्या होगा? एसबीआई कार्ड, क्योंकि अश्विनी कुमारी तिवारी जी किसके एमडी और सीईओ हैं? एसबीआई कार्ड्स के। तो उन्होंने ज्वाइंटली जो है वो इसको लॉन्च किया दिल्ली मेट्रो के साथ मिलके। Next, which IIT in partnership with Tata Consultancy Services developed a novel Industry 4.0 technology for remotely controlled factory operations and real-time quality correction during industrial production? तो टीसीएस की तरफ से किस आईआईटी के साथ मिलके एक ऐसा नोवल इंडस्ट्री 4.0 टेक्नोलॉजी, एक ऐसा नया टेक्नोलॉजिकल प्लेटफॉर्म विकसित किया गया है जिसके अंदर आप फैक्ट्री के ऑपरेशंस को ऑनलाइन ही देख सकते हैं और रियल टाइम पे देख सकते हैं कि किस जगह पे किस तरह की प्रोडक्शन हो रही है और सब कुछ ठीक चल रहा है, वो देखने के लिए जो है वो एक ऑनलाइन टेक्नोलॉजी जिसका नाम है नोवल इंडस्ट्री 4.0 टेक्नोलॉजी। ये टीसीएस ने किस आईआईटी के साथ मिलकर विकसित किया है? ये किया है आईआईटी खड़गपुर के साथ। तो आंसर क्या होगा? वन होगा। Next, which cooperative bank partner with National Payment Corporation of India to launch a rewards program? तो कौन से कोऑपरेटिव बैंक ने मिलके जो है वो नेशनल एनपीसीआई के साथ मिलके एक रिवॉर्ड्स प्रोग्राम किया है ताकि अगर आप पैसे को खर्च करोगे तो आपको जो है वो कुछ रिवॉर्ड जो है वो उसके बेसिस पे मिला करेंगे। और मैं किस कोऑपरेटिव बैंक की बात कर रहा हूं, ज्यादातर आप नाम नहीं सुनते, एसवीसी कोऑपरेटिव बैंक की बात कर रहा हूं। तो इसका नाम जो है वो है Shamrao Vitthal cooperative bank limited. Shamrao Vitthal cooperative bank limited, उन्होंने ये लॉयल्टी प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट किया और बैंकिंग एक्सपीरियंस को और बेहतर बनाने के लिए इसको स्टार्ट किया गया है। तो आपको पता है कि हर डेबिट और क्रेडिट कार्ड के बेसिस पे ये दिया जाता है। Next, who has won the third term as the president of Guyana by winning the presidential election? मतलब तीसरी बार जो है वो प्रेसिडेंट बने ग्यूनिया के। तो आपने नाम बताना है क्या नाम है उनका। तो याद कर लें, हमने इस क्वेश्चन को दो बार कवर किया है अक्टूबर के महीने में, और आंसर क्या होगा इसका? अल्फा कॉन्डे। तो अल्फा कॉन्डे या अल्फा कॉन्डे किसी भी तरह से आप नाम को याद कर सकते हैं, अदरवाइज अल्फा से भी याद कर सकते हैं कि अल्फा कहाँ के प्रेसिडेंट बने हैं, ग्यूनिया के प्रेसिडेंट बने हैं। तो नाम को याद कर लें। Next, British driver Lewis Hamilton won the 2020 Portuguese Grand Prix. तो पोर्तुगीज ग्रैंड प्रिक्स जो है वो हैमिल्टन ने जीती है, और ये कौन सी विन थी जिससे वो शुमाकर के रिकॉर्ड की और शुमाकर के रिकॉर्ड को तोड़ चुके हैं, क्योंकि शुमाकर का रिकॉर्ड जो है वो 91 का था, तो बाय डिफॉल्ट ये कौन सी विन होगी उनकी? 92nd win होगी जो कि पोर्तुगीज ग्रैंड प्रिक्स से उनको मिली है। तो याद करना है कौन सी ग्रैंड प्रिक्स से उन्होंने माइकल शुमाकर का रिकॉर्ड तोड़ा है 91 का, तो वो है Portuguese Grand Prix. Next, which bank has partnered with IIFL Finance, a NBFC company, to source and manages retail gold loan assets? तो कौन से बैंक ने आईआईएफएल फाइनेंस के साथ टाई अप किया है ताकि वो गोल्ड लोन जो भी मिलेगा उसको मैनेज करेंगे और जो भी फिजिकल गोल्ड उनके पास होगा उसको जो है वो देखेंगे। तो आईआईएफएल फाइनेंस के साथ जो मिलके ये टाई अप किया गया है, तो जो भी रिटेल गोल्ड लोन एसेट्स होंगे उसको मैनेज करने के लिए उन्होंने आईआईएफएल के साथ फाइनेंस के लिए टाई अप किया है। और वो कौन सा बैंक है? वो है सीएसबी बैंक। तो नाम को याद कर लें, Catholic Syrian Bank Limited. Catholic Syrian Bank Limited ज्यादा न्यूज में नहीं रहता, तो इसलिए आप आराम से याद कर सकते हो क्योंकि एक आधा क्वेश्चन ही आपको मिलेगा इससे रिलेटेड। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, which state has secured first rank in the disbursing loan under the Prime Minister Street Vendor Atmanirbhar Nidhi scheme. तो स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि स्कीम के अंदर जो कि दस दस हजार रुपए जो है वो प्रोवाइड करने थे स्ट्रीट वेंडर्स को, तो उसके थ्रू जो है वो सबसे पहले नंबर पे जो स्टेट आई है वो कौन सी आई है? वो आई है उत्तर प्रदेश। तो नाम याद कर लें, prime minister street vendor Atmanirbhar Nidhi के अंदर जो है वो उत्तर प्रदेश सबसे पहले स्थान पे है और मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पे है और तेलंगाना जो है वो तीसरे स्थान पे यहाँ पे जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, which country will take part in the twenty fourth edition of Malabar exercise along with India, United States and Japan. तो एक नई कंट्री ऐड हुई है, वही कंट्री जो क्वाड का हिस्सा है। तो क्वाड का हिस्सा कौन सी कंट्री है? ऑस्ट्रेलिया। तो क्वाड ग्रुप हम पहले कर चुके हैं, तो बाय डिफॉल्ट यहां पे क्या आएगा? ऑस्ट्रेलिया क्या होगा इसका आंसर होगा। Which is the first state to fix minimum support price, that is the base price for 16 agriculture item including vegetables, fruits and tubers. तो ऐसी पहली स्टेट है क्योंकि ज्यादातर ये रबी और खरीफ क्रॉप्स के लिए मिलता है, लेकिन यहाँ पे वेजिटेबल, फ्रूट्स और स्टार्ची क्रॉप्स के लिए भी आपको या 16 इस तरह की क्रॉप्स जिसमें एमएसपी फिक्स कर दिया है। और ये पहली स्टेट जो है वो कौन सी बन गई है? ये पहली स्टेट बन गई है केरला। तो आंसर क्या होगा इसका? थर्ड होगा। तो एटी नाइन्थ का आंसर क्या होगा? थर्ड होगा। Next, who has been roped in as a brand ambassador of Doctor Trust health care firm. तो डॉक्टर ट्रस्ट का जो ब्रांड एम्बेसडर है वो किसको बनाया गया है? तो राइट हैंडेड बैट्समैन, बहुत ही फेमस बैट्समैन और ओपनिंग करते हैं, ऑस्ट्रेलिया के टूर में नहीं गए वो साथ में, फिट नहीं थे। तो आंसर क्या होगा इसका? रोहित शर्मा होगा। तो brand ambassador of Doctor Trust कौन बने हैं? Rohit Sharma. Next, India hosted dash India United States two plus two ministerial dialogue in New Delhi. तो बहुत ही फेमस है, खास करके डिफेंस और एक्सटर्नल अफेयर्स के लिए ये टू प्लस टू डायलॉग जो है वो किया जाता है इंडिया और यूएसए के बीच में। और इस बार कौन सा डायलॉग था एज ए नंबर वाइज, ये कौन सा था? थर्ड डायलॉग था टू प्लस टू मिनिस्ट्रियल। और ये जो सेक्रेटरी हैं वहां के, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं माइक पॉम्पियो जी, आ, जो है वो उनकी तरफ से जो इसको ऑर्गेनाइज किया गया, तो आपने याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं अगला question, which is the first bank to India to become financial information provided under the new account aggregator framework of the Reserve Bank of India. मतलब ऐसा पहला बैंक कौन सा बन गया जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा Under the new account aggregator, जो नया अकाउंट जो है वो ओपन करेंगे उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से जो गाइडलाइंस जारी की गई हैं। ऐसा पहला बैंक कौन सा है जो इंडिया का फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर बनेगा और वो कौन है? इंडस इंड बैंक है। याद कर लें, नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से ज्यादा न्यूज में नहीं रहता तो याद करना मेरे ख्याल से कोई खास मुश्किल नहीं होगा। तो इंडस इंड बैंक ऐसा पहला बैंक बन गया है जो ऐसा काम करेगा। नेक्स्ट आते हैं, which bank has launch the tracking and monitoring staff accountability cases portal, जिसको नाम दिया गया T M S SAC portal and vigilance manual as a part of the vigilance awareness week. 27 October से लेकर 2 नवंबर तक विजिलेंस वीक जो है वो सेलिब्रेट किया गया है। तो वो एम्प्लॉयज की अकाउंटेबिलिटी को ट्रैक करेगा और वो क्या काम कर रहे हैं, किस तरह का काम कर रहे हैं वो ट्रैक करेगा। तो ये कौन से बैंक के द्वारा इनिशिएटिव लिया गया? ये लिया गया, अगेन नाम क्या आएगा? पंजाब नेशनल बैंक का। तो नाम क्या आएगा? Punjab national bank. Next आते हैं, who has been awarded with the life time achievement award of the third India international film festival of Boston 2020। तो international third international Indian film festival Boston में जो है वो किसको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो है वो दिया गया? तो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो है वो दिया गया ओम पुरी जी को। तो याद कर लेना है, ओम पुरी जी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है। नेक्स्ट आते हैं अगला question, Nitin Gadkari ji, union minister for road and transport and highways, announce that 1.8 kilometre Feni bridge, तो यहाँ पे कीवर्ड क्या होगा, Feni bridge will be completed by December 2020। तो ये कनेक्ट करेगा चिट्टागोंग को बांग्लादेश से, इंडिया की किस स्टेट के साथ कनेक्ट करेगा? तो फेनी ब्रिज इंडिया को कनेक्ट कर रहा है, कौन सी स्टेट को कनेक्ट कर रहा है? इंडिया और बांग्लादेश को। तो उधर से बांग्लादेश की चिट्टागोंग डिस्ट्रिक्ट होगी और इधर से हमारी जो है वो त्रिपुरा को क्या करेगा, कनेक्ट करेगा। तो इधर से किसको कनेक्ट कर रहा है? त्रिपुरा को कनेक्ट कर रहा है। और याद करना है कि त्रिपुरा में एक जगह है जो इसका नाम है सबरम, सबरम त्रिपुरा के अंदर, और चिटागोंग के अंदर एक जगह है रामगढ़, तो वहां से उसको क्या कर रहा है, कनेक्ट कर रहा है। तो सबरम टू रामगढ़ जो है वो क्या हो रहा है, कनेक्शन हो रहा है फेनी ब्रिज के द्वारा। और पूछ सकते हैं कौन सी कंट्री के साथ बनाया जा रहा है, बांग्लादेश के साथ बनाया जा रहा है। Next, how much of remittance will get reduced to India as per the latest estimate published in the World Bank Migration and Development Brief 33 due to the ongoing coronavirus and the global economic recession? तो कोरोना के कारण क्योंकि माइग्रेशन नहीं हो रहा है, बिजनेस नहीं हो रहा है, तो कितना पैसा जो है वो नहीं आएगा इंडिया के अंदर ड्यूरिंग दिस फाइनेंशियल ईयर। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर बहुत ही सिंपल है, आंसर होगा 76 बिलियन डॉलर। क्योंकि हम जो भी एस्टिमेट्स हैं वो वर्ल्ड बैंक का या डब्ल्यू एच ओ का वहीं कवर करना है हमने, अदरवाइज ऐसे तो बहुत से एस्टिमेट्स आते हैं जो आप याद रख सकते हो, लेकिन हमने उनको याद नहीं करना क्योंकि हम एक क्वेश्चन के लिए जो बहुत सारी चीजें याद कर ले वो ज्यादा अच्छी चीज नहीं है। तो 76 बिलियन डॉलर जो है वो यहाँ पे आंसर आएगा।
Next, who is the Indian author of the world first science toon book titled bye bye corona? तो याद करना है इसको, साइंटून बुक है और वर्ल्ड की पहली साइंटून बुक है जो बाय बाय कोरोना के नाम से पब्लिश की गई है। और इंडियन ऑथर जो हैं वो कौन है जिन्होंने इस बुक को लिखा है और नाम क्या है उनका? प्रदीप कुमार श्रीवास्तवा। तो नाम को याद कर लें, प्रदीप कुमार श्रीवास्तवा, मतलब ये साइंस और कार्टून से रिलेटेड है, तो इसलिए इसका नाम क्या है? साइंटून। नेक्स्ट आते हैं, how many biosphere reserves from India were included recently in International Coordinating Council ICC, मतलब International Coordinating Council of UNESCO Man and Biosphere Programme. तो उसके अंदर इंडिया की कौन सी कितनी साइट्स को इंक्लूड कर दिया गया है, अगर लिमिटेड नंबर है तो वो कौन कौन सी हैं? तो आंसर क्या है इसका? वन, तो मतलब बहुत ही लिमिटेड हो गया। और वो कौन सी है? पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व, जो कि कहां पे मिलेगा आपको? मध्य प्रदेश के अंदर मिलेगा। तो ये याद कर लेना, अदरवाइज और भी कंट्रीज की साइट्स को इंक्लूड किया गया है, जैसे मालदीव्स की एक साइट है that is Addu Atoll biosphere reserve, उसको इंक्लूड किया गया है। लेकिन इंडिया की साइट याद रखना है आपने, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व को इंक्लूड किया गया है International Coordinating Council of UNESCO Man and Biosphere Programme के अंदर। नेक्स्ट आते हैं, Chabahar port is located in which country? तो चबार पोर्ट जो है वो कौन सी कंट्री के अंदर लोकेटेड है? बहुत ही सिंपल आंसर है। आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा ईरान। तो नाम याद कर लें कंट्री का, क्योंकि सबसे फेमस पोर्ट्स में से एक है और बहुत ही ज्यादा ट्रेड करने वाले हैं इंडिया, ईरान, अफगानिस्तान और भी उज्बेकिस्तान को ले लिया अब हमने, और भी कंट्रीज को हम इसके अंदर लेके आएंगे। और दोस्तों ये आता है अक्टूबर का last question, Indian Navy guided missile corvette INS, क्या नाम है उसका? Test fired anti ship missile in Bay of Bengal. तो आपने उस Indian Navy guided missile corvette INS का नाम बताना है कि क्या होगा, जिसका टेस्टिंग जो है वो किया गया है, test fired anti ship missile, और वहीं से जो है वो एंटी शिप मिसाइल का टेस्ट जो है वो किया गया। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा आईएनएस कोरा। तो क्या होगा? आईएनएस कोरा। तो ये थे हमारे पास 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसकी आपको हम पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं। और याद रखना है ये 100 क्वेश्चन वही हैं जो पीडीएफ में आपको गिवन है। तो पीडीएफ को पढ़ने के बाद अगर यहां से रिवाइज करते हो या यहां से पढ़ने के बाद पीडीएफ में रिवाइज करते हो तो आपको दो तीन बार जो है वो रिवाइज हो सकते हैं। तो गाइस अगर आपको इसी तरह के मंथली Current Affairs चाहिए तो वीडियो को यार सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन ऑन टाइम मिल जाए। 700 प्लस लाइक्स हमें चाहिए ताकि हम आपको और भी तरह की वीडियोस प्रोवाइड कर सकें। और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि ये 2021 में आपके Current Affairs सेक्शन को बूस्ट तो करेगा ही करेगा और आपका एग्जाम क्लियर करवाने में पूरी तरह से हेल्प करेगा। और गाइस 90% क्वेश्चन जो हैं वो हमारे ही Current Affairs से कवर किए जाते हैं पीडीएफ और वीडियोस को मिला के, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप अफेयर्स क्लाउड के ऊपर पूरी तरह से ट्रस्ट कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video. और 2021 मतलब 2021 की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। और इसी तरह से हम रोज मिलते रहेंगे, इसी तरह से Current Affairs को करते रहेंगे। लाइफ को ज़्यादा सीरियस नहीं लेना है, खुश रहना है, खुश रहने से आपके एग्जाम्स क्लियर हो जाएंगे बिल्कुल। Thank you guys, take care, bye bye.